दोस्तों ये वीडियो आप लोग को बहुत शांदार तरीके से फाइदा पहुचाने वाली है इसके अंदर हम लोग पूरा current affair cover करेंगे जून और जुलाई का 2020 का तो जो भी current affair होगा वो सारी चीजे में हाँ पर cover करने वाला हूँ चाहे वो national news और international news और चाहे परसन specific news और चाहे किसी particular location के बारे में बात की जाए जो भी news आप लोगी बन सकती है वो सारी में हाँ पर cover करने वाला हूँ एक छोड़ी सी बात यार में हाँ पर बोलना चाहूँगा जिस भी exam की आप लोग तयारी कर रहे हैं क्या आप लोगो किसी ने force किया इस exam की तयारी करने के लिए आप लोगो ने खुद ने decide किया है कि हाँ यार इस exam की तयारी करते हैं जब उस चीज को आप लोगो ने खुद ने decide किया है और जब मेहनत करने का time आता है तो अगर आप लोग उस चीज से पीछे अरते हो के बाद में अगर regular बिना रुके बिना टोके आप लोग अगर continuous चलते रहते हैं तो at the end of the day आप लोग final destination तक पहुँच जाते हैं तो यही बात है बस मुझे आपर बतानी थी जैसे ही आप लोग के यह दो महीने के current affair कवर हो जाएंगे तो इसी तरीके से 2020 के total मिला कर मई से लेक होगा जैसे ही month complete हुआ करेगा वो current affair आप लोग आया करेगा तो इन सब को आप लोग revise कर सकते हैं इन सब की PDF मैं already telegram पर provide करा सुका हूँ वो सारी PDF आप लोग को free of cost मिल जाएगी जाकर उनको download कर लिजे एक बार नजर में को वीडियो जरूर निकाली जाएगा क्योंकि इतना सारा content है आपर हो जाता है कि अगर आप लोग वीडियो को देख लेंगे तो फिर लंबे समय तक चीज़ों को आप लोग याद रख बात की जारी आपर किसके बारे में ये बात की जारी है दो particular group के बारे में एक तो हैं आपर RIC और दूसरा है quad group RIC जो group है आपर ये basically जिसको बोलते है Russia, India, China तो ये जो group है basically एक तरीगा trilateral group बोल सकते हैं जिसमें तीन country part होती है इनके दौरा अभी हाँ पर 75 वी anniversary celebrate के गई World War 2nd की World War 2nd के बारे में अगर आप लोग उसे कोई पूचे कब तक कब तक थी तो आप लोग ने देखा ये 1939 से लेकर कब से थी आपर ये थी 1945 तक तो ये जो World War आप लोग यहाँ पर देखने को मिली उसकी 75 वी जो यहाँ पर anniversary अभी celebrate के गई RIC के दौरा पर लेकिन अगर मोटे-मोटे तोर पर आप लोग देखिए ये RIC पुराना group है जो कि आज तक हम लोग follow कर रहे हैं ये first time जो picture में आय था 1990 में पर लेकिन आज की date में इसकी kart पर यहाँ पर एक दूसरा group बन गया है जो कि आप लोग देखने को मिलेगा दोनों में इंडिया को मन है ये हो गया quad group quad group में चार country है एक side में हो गया Japan यहाँ पर हो गया USA यहाँ पर हो गया Australia और यहाँ पर हो गया India तो अब quad group जो है वो कहीं ने कहीं मोटे मोटे तोर पर चाइना को टेगल करने के लिए बनाया गया है तो कई बार यह बोलाता है कि जा यह तो quad रहेगा या RIC रहेगा दोनों ए ऐसी भी बाते कई बार देखने को मिलती है तो इसके चलते हैं पर यह कई सारी ऐसी बाते देखने को मिलती है तो कोई भी confusion नहीं होना चाहिए उस टाइम पर तो यह लग रहा था कि अच्छी खासी friendship बनानी है चाहने के साथ में रसे की help से चीज़े सारी side direction में चल रही थी पर लेकिन आज की date में चीज़े जो हैं वो पलट चुकी है तो आने वाले time में अगर इन दोनों group में से question बन जाए तो यह मत बोलना question कहां से आ गया ठीक है तो बिल्कुल confusion नहीं होना चाहिए ऐसे question आप लोगों से exam में direct बन जाते हैं बात की जारी है GNS science के बारे में ये New Zealand based एक research institute है इसके द्वारा अभी हाँ पर publish किया गया एक particular map और जिसमें Zealandia के बारे में हाँ पर बताया गया था ये particular अगर देखें हाँ पर हो गया Australia और यहाँ पर हो गया New Zealand तो इसका एक particular पास में जो region है इसको बोलागे हाँ पर Zealandia एक तरीका एक continent की तरीके से हाँ पर इसको देखा जा रहा था जो की submerged हो चुका है और ये कहाँ पर है ये Southern Pacific Ocean region के अगर मोटे मोटे तोर पर आप लोग यहाँ पर देख पाते हैं तो यहाँ पर देखेगा इधर जाएंगे तो अपनी country आप लोग को देखने को मिलेगी यह हो गया Australia और यहाँ पर आप लोग देखते हैं यह पर बीच में क्या हो गया यह तासमान C हो गया कई बार question भी पारे में अगर आप लोग उसे कोई बाते करें तो confusion नहीं होना है political division अगर बात करें जिलेंडिया के अंदर तो New Zealand देखने को मिलेगा इसी के साथ में New Caledonia नेक्स्ट बात करें तो Norfolk Island इसी के साथ में Lord Hawk Island आप लोग को देखने को मिलेगा और यहाँ पर Elizabeth और इसी के साथ में नाम से भी हाँ पर पुकारते हैं इसी के साथ में आपर T. Rau, U. Move यह अनदर नाम है जिलेंडिया का अगर आप लोगों से यह भी नाम कोई पूछ ले देखें कई बार आप लोगों ने एक्जाम में यह वाते फिल की होगी कि आप लोगों से ऐसे ऐसे नाम कई बार पूछ अगर आप लोगों से अगर आप लोगों से अगर आप लोगों से पास में हैं तो बोला गया कि आप लोगों क्या अगर ने उसके बारे में information देनी हैं और voluntary disclose करना है कि हाँ हमारे पास में कोई ऐसे species हैं क्योंकि यहांपर जो इस तरी कोई species normally क्या होता है wildlife protection act जो 1972 है तो उसके तहत अगर बात करें उसके अंदर यह species cover नहीं की जाती हैं तो अलग से आप आपर इसके बारे में mention करना पड़ेगा और normally जो बात करें हाँ पर तो convention of international trade in endangered species wildlife जो flora and funa होता है तो अगर बात करें जैसे कि फूना क्या हो गया यह होगे basically पसुपक्सी यहाँ पर हो गया flora पेड़ पोदे होगे तो इसके अंदर अगर बात करें तो यह रोकता है कि endangered जो भ कुछ basic information है जो कि आप लोगो clear होनी चाहिए ठीक है आगे चलते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश government के द्वारा बड़ा ही बड़ा एक अच्छा step यहाँ पर उठाया गया अगर आप लोग उत्तर प्रदेश से आते हैं तो इसे question आप लोगों से बन सकते हैं इस state के अंदर को बनते हैं जैसे नीम का हो गया ठीक है इस तरीके से जिससे दबाई बनाया जा सकती है तो यह किसके तहट काम क्या जा रहा है तो एक भारत सरेष्ट भारत जो प्रोग्राम है वो किसके अंदर आता है तो ministry of female resource development के अंदर आता है यह important point आप लोग याद रखेगा जिसको ministry of female resource development आज केड़ में हम लोग बोड़ रहे हैं यह यहाँ पर normally ministry of education इसका नाम change करके कर दिया गया है पर लेकिन जिस time की यह news है उस time पर यहाँ पर इसको ministry of human resource and development ही बोला करते थे ठीक है तो confusion आप लोगो नहीं रखना है अच्छा पहले यह बताईए इसससे पहले जो इसका नाम code rating के चलते हैं कि RTI के थुरू आप लोगो यहाँ पर इसको basically declare करना है ठीक है तो यहाँ पर वो RTI के थुरू declare नहीं किया गया नोट ए public authority यानि कि तरीके से जो यहाँ पर यह public authority नहीं है जिसके पैसा इखटा किया गया है तो इसके चलते जो RTI Act है उसमें यहाँ पर information देने को नहीं मिला चलिए यह तो कुछ नहीं आप लोग को इंटरेसिंग बाते बताता हूं RTI के बारे में RTI के बारे में याद रखेगा अगर आप लोग जाएंगे fundamental right के अंदर तो article 19 का जो first section है उसके अंदर आप लोगो देखने को मिलेगा RTI का fundamental right की तरीके से देखा जाता है हमारी country में कि यानि कि particular person को हक है जानने का को information इस तरीके से तो यह आप लोग से important question अगर exam में पूछ ले आए तो यह मत बोलना question कहा से आ गया direct ऐसे question आप लोग से बन जाते हैं ठीक है next important news है यह ministry of जो है आपर है ministry for electronics and information technology की साइड से तो national program for youth जिसको बोला गया है है हापर responsible artificial intelligence for youth यह program है यहाँ पर देखने को मिला चाकि youth पर याणि के जो young generation है जो देश के नव यूवक हैं जो नव जवान जो लोंडे है उनके बारे बात की जारे है लोंडों का मतलब बिसिकलि असा नहीं कि यह बिसिकलि लड़कों के लिए है यह लड़कियों के लिए भी है यह जो नव यूवक यूथ है देश के तो Department of School Education and Literacy और Ministry of HRD Human Resource Development जिसका Education Ministry बोलते हैं ताकि artificial intelligence का use हम लोग प्रोपर तरीके से जान सके और national program ये open है class 8 से लेगे class 12 तक का central state दोनों लेवल पर यहां पर यह काम करने वाला है यानि कि artificial intelligence का use कैसे करना है कैसे चीज़े चल लिए तो बच्चों तक यह चीज़े पहुंचा जाए जाएगे अगर मध्या परदिश से आप लोग निकल कर आते हैं तो ऐसे question आप लोग उसे direct पूछ ले जाएगे आप लोग उसे पूछ जाए अगर रोजगार सेतु क्या है तो किसके द्वारे हम पर इस्टार्ट की गई है कई सारी scheme के नाम देनेंगा लग लग राज फाइदा पहुचाने के लिए जो एक तरीके से यहाँ पर यह system प्रोवाइड करा जा रहे है सी के साथ में मुझे किसी particular बंदे की जुरत है PPD बनाने के लिए ठीक है और यहाँ पर कोई particular बंदा ऐसा है जिसको PPD बनानी आते है काफी एच्छे से ठीक है तो यह रोजगार स जोब लेने वाला तो वो नहीं कहते है कि दोनों का फाइदा हो गया ठीक है तो इस तरीके से दोनों के फाइदेगा काम किया गया मज्या परदेश गोवर्मेंट के दौरा तो एक अच्छा step आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं तो basic information इसके बारे में रखेगा आए अब यहाँ पर कुछ बात है आप लोगों से पूछी जा सकती है क्यों यह न्यूज में थे ठीक है तो आप लोग याद रखेगा अगर बात करें तो एक मल्यालम डेली न्यूजवेपर था जिसके यह चेर्मैन और मैनेजिंग डिरेक्टर थे तो याद रखेगा इसका नाम थे केरला के अंदर में यह इंपोर्टेंट बात है 1924 में हाँ पर यह फांड किया गया था KP जो यहाँ पर कैस मैनन है उनके द्वारा तो यहाँ पर जो फ्रीडम फाइटर इसके साथ मैं व्याम सकता अगर है इन त्रिवन को तो यहाँ पर उसको भी लीड किया गया था यहाँ पुराने टाइम का न्यूजपेपर है यहाँ पर यह जब फांड किया था हमारी सोतंतरता संग्राम में भी इसने रोल प्ले किया तो ऐसे न्यूजपेपर का नाम आप लोगों से पूछा जा सकता है किसके द्वारा स्टार्ट किया गया और क्यो न्यूजपेश में है तो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट बात की जारी है आपर BCCI के बारे में तो BCCI के द्वारा नोमिनेट किया गया था है आपर रोहित सर्मा को जो राजीव गांदी खेल रतन अवोर्ट के बारे में अच्छा ये राजीव गांदी खेल रतन अवोर्ट वही अवोर्ट है जो कि र परफॉर्मेंस कैसी रही तो चार साल में आउटस्टेंडिंग परफॉर्मेंस रही तो उसके वेस पर यहाँ पर यह बेसिकली अवोर्ड दियाता है राजीव गांदी खेल रतन ओर तो अवोर्ड जो है यहाँ पर यह जो गलत लिखा हुआ है नोर्मली अभी फिलाल जो कैस हैं यहाँ पर दिया रहा है यह 25 लाग रुपे हैं पर कैस प्राइज अभी आप लोग को देखने को मिल रहा है इस पर्टिगलर अवोर्ड के तैर तो इस पॉर्ट के फिल्ल में हाइस्ट अवोर्ड आप लोग यहाँ पर इसको बहुत सकते हैं जैसे नोर्मल तरीके से इसके बारे में ठीक है तो कन्फूजन नहीं होना चीए इसके बारे में आप लोग आइडिया जरूर रखेगा अगर एप फो वगरे की आप लोग तैयारी कर रहे तो ऐसे कोश्चन आप लोग उसे बड़ी फ्रिक्वेंटली पूछ ले जाएंगे परधान मंतरी यह भारत जन उजदी जो प्रियोजन है आपर यह बेसिकली परधान मंतरी जन उजदी केंद्रा के तैत यहां पर देखिए होता किया है अगर आप लोग डोक्टर के पास में जाएंगे तो महगी महगी दवाईयों के नाम लिखतेगा पर लेकिन यह सिस्टम वो सिस्टम है जो कि तो नोर्मली अगर बात करें आप लोगों से एक important information याद रहेगा जो geographical indication जिसको GI tag बोलते हैं वो नोर्मली 10 साल की दी जाते हैं जो भोगली संके तक बोलते हैं पर लेकिन जो patent होता है वो नोर्मली आप लोगों को देखने को मिलेगा उसका 20 साल का normally time duration होता है तो यह important है जब patent खतम हो जाता है तो तब उसको use करकर generating दवाई बना जाती है नोर्मली अगर देखने है तो पर लेकिन होता कि है अगर patent खतम नहीं हो रहा है तो वो दवाई या माली है कोई 1000 की मिल रही है कोई 500 की मिल जाएगी तो लगबग आप लोग बोल सकते हैं कि एक 0 मेंसे आप तो काफी अच्छा है यहाँ पर इसको आप लोग enjoy कर सकते हैं आसानी से ठीक है तो basic information है question अगर बन जाए तो confused मत होना आगे बात करते हैं आपर बात की जारी है यह काफी important news है जो की काफी ज़्यादे news में भी उस time पर जब यहाँ आपर यह बाते देखने को मिली बात की जा दुकान थी उस दुकान पर यह बंदा जो था बीडी सिग्रेट वगएरा पीने के लिए आता था तो हाँ पर बीडी सिग्रेट या चाय वगएरा तो होता क्या था है यहाँ पर एक particular person नहीं था जहाँ पर आप लोग regular जाने लगते हैं तो आप लोग की जान पहचान हो जा क्या गया इस तरीके से हरकत देगी हाँ पर इसने बोला भी कि यार मुझे सांस नहीं आ रहा है पर लेकिन इस इंसान ने अपना घुड़ना नहीं अड़ा है इसके ओपर से और इसकी death होगी तो यहाँ पर पूरी country के अंदर एक movement चल गया all over world में इसके बारे बाते कीगी त तो black lives matter यहाँ पर मुहीम चली काफी large scale पा जिसकी वेसे यहाँ पर यह news में आ गया है तो अगर आप लोग उसके पूछे कोई कि black lives matter यह movement कहाँ पर चला गया तो यह movement चला गया basically अमेरिका के अंदर में जिसमें African American जो George Floyd नाम का एक परसन था उसकी death होगी थी जिसके चलते हा हाँ पर यह चीज़े देखने को मिली तो counterfeit currency के चलते हाँ पर softkeeper के द्वारा police को complain किया गया यह दिक्कत यहाँ पर आ गई तो तब चलकर यह movement चला यह जो movement था नूर्मली तो तो जहार तेरे में बीगन हुआ था यह आगे चलकर यहाँ पर Canada still है और Germany कई सारी country में हाँ पर फैला तो इस तरीके से इसके बारे में idea रखेगा ठीक है तो basic information कई बार इधर उदर से question मन जाए तो अगर उसके पीछे की story आप लोगो बता है तो फिर आप लोगे mind में कोई confusion नहीं रहेगा तो इसलिए हमेसा आप लोगो background की information जरूर रखनी चाहिए ठ्योंकि background की information रखने चाहिए तो इसके साथ में हापर करें ऐसागी किस ही एक सिस्टम में इसका नाम आप लोगो बता इजो भी recently काफी ज़एंगा है new में था आइरन करके उसका नाम था, आइरन, आइरन के आगे क्या लिखावा था, बताइए, ठीक है, तो एक तरीके से वो ऐसा सिस्टम था, जिसको यहाँ पर basically use के जा सकता है, अगर कल को कोई missile आती है, उसको हवाई हवा में उडाने के लिए, तो एक तरीका यहाँ पर यह कर पाएंगे, सोचे अगर यहाँ पर यह हो गया, basically South Korea यह हो गया, जापान, अब यहाँ पर आकर USA ने अपना third system रख दिया, इन country को बचाने के लिए, तो होगा क्या, तो उपर हो गया, आपर Russia, इधर हो गया, आपर China, तो दोनों को सदमा लग जाएगा, कि यार यह तो हमार पाने की भी बात इनके द्वारा की जाती है, तो उसकी वज़े से भी यह कई बार news में आ जाता है, ठीक है, यह फिर से repeat हो गया, ठीक है, यह repeat, यह system basically मुझे समझाना थे हैं आपर, तो थार जो है, एक anti-ballastic missile system आप लोगो को देखने को मिलेगा, आज की date में यहाँ पर इसर इसा कोई system होना चाहिए, उसको और उसके दोस्तों को बचा जा सके है, इस system में basically होता कि है, अगर इधर से कोई missile आई, तो radar उसको detect कर लेगी कि भाई साब खत्रा आ रहा है, तो जैसे खत्रा आएगा तो radar क्या करेगी, फिर यहाँ पर यह थाड का fire control system है, यहाँ पर fire control system के पास में, यहाँ से एक signal जाएगा launcher के पास में, और missile launcher के आगरेगा, यहाँ पर missile launch कर देगा, तो हवा ही हवा में missile को destroy कर दिया जाएगा, तो पहला step radar, दूसरा step signal भेजा जाएगा इस पर launch करके और यहाँ पर attack कानी खता, तो इस तरीके से आपर यह इनके द्वारा काम किया हैं, कुछ basic information, कुछ आप लोगों से extra information भी हाँ पर देखने को मिलेगी, center marine research जो institute है, आपर उसके द्वारा भी हाँ पर देखने को मिली, एक particular ऐसी मचली की पर जाती है, यह तो इसको क्या बोला जा रहा है, इसको scorpion fish बोला जा रहा है, तो scorpion fish जो है यहाँ आपर यह गल्फ of manar वाला जो region है, यहाँ पर आप लोगो देखने को मिली, तो ऐसी कोई परजाती पाय जाती है, तो इसके बारे में आप लोग idea जरू रखेगा, अगर बात करें तो park state हो गया और gulf of manar हो गया, इसको connect कोन करता है, तो park bay आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद यह basically है, और रामिस्वरम वाला एरिया आप लोग है हाँ पर देखने को मिलेगा, जहां से APG अब्दुल क्लाम सर्च जो है, जहां पर पैदा हुए तो इसके बारे में याद रखेगा, गल्फ of manar जो है हाँ इंडिया और स्रिलनका के बीच में, आप लोग को सैलो वोटर देखने को मिलेगे हाँ पर यह, एक तरीके से कई बार आप लोग ने देखा होगा, राम सेतु, सैपरेट करता है हाँ यहाँ पर गल्फ of manar को जो पाग बे के साथ में, जो मैंने भी आप लोग के हाँ पर दिखाया, नोर्मली हाँ पर राम सेतु भी आप लोग को देखने अब लग की तरीके से कोई तरीके से कोई निज़ आ रही है, तो इस तरीके से उसक वारे में बेसिक इन्फोर्मिशन आप लोग के मायड में के लिया हरोनी चाहिए ठीक है मिलकर काम किया गया तो दो important यहाँ पर यह organization साथ मैं ही और इनके द्वारा 6th International Yoga Day celebrate किया गया 21 June 2020 में तो यह जो Yoga Day हाँ पर celebrate किया गया इसका basic purpose यही था कि 3 minute की video बनाकर upload करनी है Yoga, asana, kiriya, panna या mudra कोई भी ऐसा जो भी आप लोग करते हैं जैसे मूँ बोलता हूँगी कम से कम दो योगा तो आप लोग क्या ही करो या एक तो होता है अनुसासन जो basically एक तो होता है आपर अनुनों विलों और दूसरा होता है क्या सांस लेना और सांस छोडने वाला एक तो यह हो गया पहली बार योगा डेक अब सेलिबेट किया गया था हमारे देश में आप लोग को पता है उसके बारे बताइए जल जीवन मिसन जो है आप पर इसका एम कहा है पचपन लेटर वोटर जो है गाउं वाले एरिया में दुजार चोबिस तक का हर घर में पहुचाना तो यह टार्गेट है तो यह भी कई बार न्यूज में रहते है तो बेसिक इंफॉर्मिशन देखे रेगुलर अगर आप लोग लेक्चर सुनते हैं तो ऐसे इसी चीज़े तो कई बार रिपीट हो चुकी है देखे किसान क्या करता है आसपास में कोई सावकार है था उससे पैसा ले ले जाकर वो क्या करेगा वो कंपाउंड इंट्रेस्ट है निकिए चक्रवर्दी मिस्ल धन पे पैसा देगा तो दिक्कत हो जाती है किसान क्रेट कार्ड के है उनको प्रोवाइड करा रहा है 1.5 क्रोड डेरी फार्मर को ताकि वो इस तरीके से अपना कार्ड को यूज़ करके किसी सावकार के चक्कर में अबना पड़े तो आत्म निर्बार भारत अभियान जो है उसके तैत यहाँ पर ये चीज़े स्टार्ट की गई तो आरवी गुपता कमेटी तो आप लोगों से पूचेगी किसान क्रेडिट कार्ड जो इसकी में आपर ये ये किसकी दुआरे यहाँ पर सपोर्ट की गई वो कमेटी कोंसी दी जिसके दुआरे रिकमेंट की गई तो याद रखना important question मन सकता है आरवी गुपता ठीक है तो question confusion में नहीं जाना है आरवी गुपता और ministry of finance जो है वहाँ पर इसको implement करने वाली है तो किसान credit card दे जाते है तो इसका मुदलब यह नहीं कि agriculture ministry इसको implement करेगी तो आप लोगों से तुरंट ऐसे statement में question बन जाएंगे फिर बोलोगे यार question कहां से आ गया तो भाई साब यहां से आ गया थोड़ा सा भी ध्हान दखोगे तो question गलत नहीं होगा एक्जाम में guarantee देता हूँ भाई ध्हान दखे थोड़ा सा ठीक है आगे बढ़ते हैं बात के जारे ministry of housing and urban affair के द्वारा loans की गई special जो micro credit जो facility scheme है जिसको बोला गया PM के नाम पर यह micro credit जो चोटा सा credit प्रोवाइड कराने के लिए किन के लिए जो vendor होते हैं street vendor गलियों नहीं सबजी बेशते हुए खेल खेलोंने बेशते हुए जो गलियों में घुमते हैं तो street vendor उनको बोलते हैं तो प्राइमिस्टर के द्वारे हैं आपर यह basically street vendor आत निर्बर निदी लाई गई जिसके चलते affordable loan उनको प्रोवाइड कराया जाना है फिरी में नहीं प्रोवाइड कराया जारा है कुछ भी loan दिया जारा था उनको ताकि उनकी जिन्द की आसाने से कर सके क्योंकि COVID-19 के चलते सब कुछ सट डाउन हो गया था तो इसके चलते vendor जो है उनको बोला गया कि 10,000 तक का basically उनको एक तरीके से loan दिया गया ठीक है जो कि आप लोग monthly statement में भी हाँ पर pay कर सकते हैं tenure क्या था उसका one year का था तो इस तरीके से उन्हें कि थोड़े दिनों के लिए कम से कम जिंदगी आसानी से चल जाए कोई दिक्कत है देखने को नहीं मिले तो उसके चलते इस तरीके प्रोग्राम सामने निकल कर आते हैं तो basic ऐसी चीज़े कई बार आप लोगों से exam में पूछ ली आती है PM निदी पर लेकिन city में तो अगर कोई घर पे आ रहा है तो कोई नॉर्मली देखने को मिलेगा कि एक तरीके से ज़्यादा कॉंटेक्ट रखते नहीं अपने पूरोसी के साथ में भी नॉर्मली अगर देखा जाए कोई society कोई कोलोनी बहुत ही ज़्यादा पुरानी है पुराने बुज़ुर्ग लोग रहते हैं तो ठीक अलग बात है वरना सब उने घरों में रहते हैं कोई ज़्यादा कोंटेक्ट नहीं करता है तो कोई इस तरीके से vendor अगर आप भी नहीं रहा है कि जिंदगी ऐसी हो गई एक चाइना के अंदर में ठीक है तो डोनलर्ड ट्रम थे उस टाइम पर प्रेजिडेंट उनके द्वारा बोला गया कि काफी ज़्यादा है प्रोल्म यहाँ पर देखने को मिल रही है एक तरीके से यहाँ पर fundamental right का भी हननन हो रहा है तो उसी के चलते एक act लाया गया उनके को यहाँ से निकाला जाएगा जिंग्जियान वाले रिजन से और उसको कहां ले जाएगा यहाँ पर देखिए यह particular reason है जिंग्जियान वाले रिजन एवन हमारी country के area के साथ हैं भी है तो बोला जारा था कि यहाँ से इनको निकाला जाएगा educate करने के लिए इनको किसी camp में कहीं और ले जाएगा और वहाँ पर उनकी जाते ही कानी खतम हो जाती है पता नहीं चलता हो कहां पर है यहनिके उनकी जिंदगी जो है वो आत्म निर्वर हो जाती है यहनिके वहाँ से कानी खतम हो जाती है बहुत सारे लोग तो return ही नहीं आते है उनका education के नाम पर वहाँ स के गए हाँ पर ये चैंपियन करके ठीक है तो चैंपियन करके हैं हाँ पर किसके लिए प्रोग्राम लोच के गए था यह तो मैंने अभी भी पढ़ा है क्योंकि ऐसी चीज़े कई बार रिवजन में भी आप लोग यह आती रहती हैं तो यह इसके बारे में वैडिया जरूर रखेगा आगे बात करते हैं तो World Environment Day के बारे में बात कि जा रही है तो 5 June को ये celebrate कियाता है तो theme जो थी आप अपर अब की बार की World Environment Day की ये बात करे थी कि celebrate Biodiversity तो Biodiversity आप लोग को celebrate करनी है देखिए आज की date में हम लोग environment में रहते हैं तो हाँ पर कीट पतंगे चडिया कई सारे जानवर पता नहीं क्या क्या देखने को मिलेंगे तो अगेला इंसान नहीं है हम आपर दुनिया भर के पेड़ पोदे आप लोग को देखने को मिलेंगे तो पूरी Biodiversity आप लोग को नजर आती है तो उसमें मिल जूलकर हम लोग को सबके साथ में रहना है तो उसी को थेम को यहां पर रखा गया था ठीक है यह है important news आगे बढ़ते हैं अगर बात पर expert committee के द्वारा यहां पर बात की गई है यहां पर basically rationalization of film media unit and review तो इसके चलते हैं हाँ पर autonomous body है उसके द्वारा report submit की गई मिनिष्टी of information and broadcasting के आज की डेट में कुछी community ऐसी है अगर बोलीवूर में बात करें कुछ सलमान खान वाले group वाले हो गए कुछ यहां पर अगर करण जोहर वाले group वाले हो गए ठीक है दो चार और दूसरे हो गए तो यानि कि यही काम करते है मालेगे कल को आप लोगो कोई बहुत शानदार idea आ गया और आप लोगो उसके अउपर movie बनानी है और वो शानदार idea ऐसा है कि देशको फाइदा पहुचा सकते है तो अगर उसको movie बनानी है तो उसके पास में दुनिया भर का fund चाहिएगा तो एक तरीके से किसी के पास में अगर कोई ऐसा धंका आइडिया है और उसको चल कि ऐसे फिल्म बनानी है तो एक तरीके से फिल्म पर्मोशन फंड फोर इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर के लिए आपर सपोर्ट किया गया कमर्शल मूवी बनाने के लिए तो यहाँ पर विमल जुल का जो कमेडी है उसके द्वारे यहाँ पर यह बेसिक लिए बाते सामने निकल कराए ताकि यहाँ पर मोनोपोली क्रियेट ने कर सके आप लोग ने देखा हुआ सुसान सिंग राजपूत का केस अब तक पेंडिंग करते रहो तो उनकी ऐसी तैसी हो जाती है पुरी जिन्द की घुसने में चले जाती है उसमें पर्टिक्ला इंडस्ट्री में और चाहे फिल्म स्टार के बच्चों लोग कुछ आता हो चाहे ना होता हो दान दिखाना ही ही करके बस अपना बस मूई बना ली कोई भी एक्टि देखने को मिलेगी तो रियल अटी में तो सेलिब्रिटी जो है हमारे देश में सेलिब्रिटी के नाम पर बस सेलिब्रिटी ही नहीं है आज की डेट में आप लोग ऐसा देख सकते हैं तो सिचुएशन काफी खराब है कम से कम अभी ये चीज़े थोड़ी चेंज होगी तो स वह तरीके नहीं करें की तरीके से तो उन से पूछा गिया है भाई साब क्यों सपोर्ट नहीं करोगे उनके दवराब बोला गया कi डौण तरीके से चाइना से चानीज वाइरस निकल गया और उसने किसी पैसा पेए करता था लगबग 15% यूएस से भार निकल गया तो यहाँ पर जो बिलाइंड गिलिंडा मेर्स का फांडेशन है वो यहाँ पर फिर सबसे ज़्यादा पेए करने वाला हो गया UK हो गया जर्मनी हो गया जापान हो गया अलगी फंड देते हैं पर लेकिन सबसे ज़ चलते हैं काफी ज़्यादा है नियूज में यहाँ पर आ गया था ठीक है तो यहाँ पर बेसिकली इसी के चलते हैं तो यहाँ पर बिलाइंड बिलिंडा गेट्स फांडेशन यूके गावी अलाइंस जो है जर्मनी और जापान यह टो फंडर आप लोग यहाँ पर देखने को मलते हैं अब तो बिल एंड बिलिंडा गेट्स फांडेशन भी हाँ पर आप लोगो देखने को मलते हैं बिल गेट्स और बिल गेट्स अलगलग हो गया इनका डाइवोर्स हो गया हलागि फांडेशन वगरा वो सारी चली रही है तो वह एक अलग चीज़ है तो बेसिक इ ईसको आलगी जो साइकलोन एंफ़न उसके साथ में कंपेर करके भी देखा गया जो कि मई में आप लोग को देखने को मिल रहा था ठीक है हलाकि वह था कहा पर वह था बंगाल वाली साइड में और यह अरेवीन सी साढड में तो अहां पर बैसिकली जो लिश्टिड किया गय तो ये नाम अगर आप लोगों से पूछ लिया है कि इसके दोरा दिये गए हैं तो confusion आप लोगों को नहीं होना है आगे बात कते हैं 5 दिसंबर 2017 में United Nations General Assembly के दोरा डिकलेर किया गया कि 5 जून को International Day for Fight Against Illegal Unreported और इसी के साथ में Unregulated जो Fishing है यानि कि अगर समूनर के ओशन के अंदर कोई भी गलत तरीके से अगर Fishing करता है तो उसको रोगने के लिए 5 जून को ये Day Celebrate करेंगे तो इनका Target क्या हो गया Target ही हो गया कि जो हाँ पर Sustainable Development Goal 14 है 14 के बारे में अगर मैं बात कुरू Sustainable Development Goal के तो ये बोलता है Life Below Water तो टोटल वलागर कितने Sustainable Goal है तो 17 Sustainable Development Goal है तो इस Starting के कम से कम 5 तो जुरूर याद रखे इनसे Question मन सकते हैं बड़ी आसानी से पहला गरीबी के बारे में बात करता है दूसरा भुकमरी के बारे में तीसरा Health के बारे में चोथा Education के बारे में और पांचों करता है Gender Equality के बारे में हाला कि छटा भी Important हो जारा आज के बारे में क्योंकि पीने के लिए साब पानी लोगों को मिली ने रहा है तो Clean Water और Sanitation के बारे में बात याद रखेगा बागी 13 काफी Important हो जाता है Climate Action 14 हो जाता है Life Below Water 15 हो जाता है Life on Land और Peace and Justice ये इसके बारे में बात करें तो Sustain तो आप लोगो देखने को मिलेगा तो Basic Information इसके बारे में आप लोग कोई Confusion नहीं होना चाहिए तो उसी के चलते हैं यहाँ पर बुलाज़ रहा है कि Effective Regulation होना चाहिए कि मचली देखें Overfishing नहीं होना चाहिए मालीजे मचली जो है एक मचली जो समूदर में मालीजे 10 मचली है वो 10 मचली जो है मालीजे वो क्या कर रही है वो बच्चे दे रहे हैं तो यहाँ पर 20 बच्चे होगे पदा चला जाल फैंका और यहाँ पर 15 को इसमें से समेट के ले गया तो यहां पर इस तरीके से तो मचलेख खतम हो जाएगी यानि के पेड उतने ही काटो जितने आप लोग लगा रहे हो तो भी तो चीजे ठीक से चलेगी पलेकिन ऐसा हो नहीं रहे तो इसके चलते हैं आपर दीकते देखने को मिलती है तो इसी के चलते हैं अन्रिपोर्टेड अन्रेवलेटेड फिसिंग के बारे बात की जाती है तो यह बेसिकली हाँ पर सामने निकल करा है तो सस्टेनेबल डेवलोप्मेंट गोल जो है वो 14 है इससे लिटेड तो यह याद रखेगा ठीक है इनके द्वारा jointly launch किया गया है आपर The Urban Learning Internship Program जिसको TULIP का नाम दिया गया तो TULIP नाम से प्रोग्राम लोंच किया गया तो फुल फॉम आप लोग याद रखेगा Urban Learning Internship Program तो TULIP प्रोग्राम जहें प्रोवाइड करा रहे हैं एक तरीगा अपने आप में इतने ललायत हो जा रहे हैं कि आगे आने वालों के लिए कुछ बात ही नहीं कर रहे हैं तो इसके चलते कई बार चीए देखने को मिलती है तो mind में confusion नहीं रहेगा तो चीज़े याद रहेंगी तो लंबे समयता चीज़े चल पाएंगी ठीक है आईए आगे चलते हैं यहाँ पर बात के जारी है World Economic Forum के बारे में जिसको बोलते हैं W.E.F. तो World Economic Forum के द्वारा New Twin Summit Format यहाँ पर लाया गया Davos के अंदर बेसिकली इनकी जो मिटिंग होती है तो इनके द्वारा बोला गया अब दो तरीके से यह सम्मिट करेंगे एक तो यहाँ पर जो सम्मिट देखने को मिलेगी उसके बारे बात के जारी है तो यहाँ पर जो बात रखी गए यहाँ पर इसकी थीम बोलेगी है The Great Reset Great Reset क्यों बोला गया क्योंकि COVID-19 ने कानी खराब कर दी तो फिर से चीजों को किस तरीके से आगे लेकर चलना है तो Great Reset जो है थीम यहाँ पर रखी गई January 2021 के लिए और Main Annual Meeting जो थी है आपर यह तरीक से Virtual Form में देखने को मिली The Great Reset डायलोग के नाम पर तो Student Land के अंदर नोर्मली आप लोग को देखने को मिलेगा यहाँ पर ही कहाँ पर होती है Maxim Geneva के अंदर आप लोग को देखने को मिलती है यह आप लोग इसके बारे में याद रखीगा Davos के अंदर ठीक है इसको थोड़ा सा जूम करके मैं आप लोग एक बड़ दिखा देता हूँ ताकि आप लोग के मैंड में confusion न होए अपनी प्यारी country यहाँ पर हो गई है कि वाट में हम लोग यहाँ आ पर आ गया है यहां पर देख आप खुं आप एक यहां पर देख रहे गया है इसी बारे में हमें देख़ो एपके हैं यह भ alive here यह होगे है अपर सुरेडा लेंड यह होगे जूरी की होगे दाऊस यह होगे ऋनेवाड ऑप लोगो नहीं होना है तो यह यह योडरोप के अंदर बात की जाड़ी होके तो यहाँ पर आप लोगो आगे चलते हैं यहाँ पर इस पेस एक्स का जो ड्रेगन इस स्पेस कराफ्ट है उसके द्वारा जो दो नासा के जो एस्ट्रोनेट हैं तो यहां से अभी जो स्पेस सेंटर है फ्लूरिडा वहां से यहां पर देखने को मिली यहांपर क्र्यू द्रेगन है यह लिफ्ट की आपर किसके दो कुछ ने कुछ बताय था कोई ऐसे question आगे तो mind में अगर सुना सुना सा लगेगा तो फिर आप लोगी जिन्दकी सुनी सुनी नहीं रहेगी ठीक है आप लोगी जिन्दकी मारी याली आ जाएगी तो इसलिए basically कुछ ने कुछ important चीज़े जो है उसके बारे में आप लोग जुरूर याद रखा कीजिए क्योंकि repeatedly science और tech के अंदर ऐसे question बन जाते हैं ठीक है आगे बात करते हैं world food safety day 7 जून को celebrate कियाता है theme क्या थी? theme थी आपर food safety everyone's business यानि कि ऐसा नहीं कि food safety कोई एक particular person का काम है हर एक person का काम आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा सब को मिलकर इसके अंदर काम करना है ठीक है? तो यह इसकी theme रखी थी जो की important है world ocean day जो है यह 8 जून को celebrate किया गया innovation for sustainable ocean यानि कि ocean में गंदगी नहीं फैलानी है कैसे sustainable रखना है और आप लोगों से कोई पूछ भी ले कि अगर यहाँ पर बात करें तो live below water यह कौन से उसके अंदर आता है तो यह basically sustainable development goal 15 के अंदर आता है और यहाँ पर भी देखें तो यहाँ पर world ocean day के बारे है पूछ के बोल देंगे कौन सा sustainable development goal है basically water के बारे में जो बात करता है live below water ठीक है तो इस तरीके से आप लोग connect करकर देख सकते हैं तो confusion नहीं होना है कहीं से कहीं भी connect कर दे आप लोगे mind में अगर clarity रहेगी तो फिर कर लो connect आप लोग confusion में नहीं आओगे ठीक है तो यह होगी basic information इसके बारे में आगे बात करते हैं आपर बात की जारी है फर्माकोपिया कमिशन के बारे में तो फर्माकोपिया कमिशन फोर इंडियन मेडिशन ठीक है तो इसके बारे में याद रखेगा यह basically and homopathy यह autonomous body है ministry of IUs के अंदर में यह 2010 से establish की गई थी ठीक है यह तो ऐसा लगारे किसी मचली का नाम है ऐसा नहीं है तो थोड़ी से भी चीज़ा अगर आप लोग धंसे सुनेंगे तो लंबे समय तक याद रखेंगे तो इसलिए confusion mind में नहीं रखना है Union cabinet के द्वारे हैं यहाँ पर बात की जा रही है एक MOU यानि के moment of understanding sign किया गया government of India और government of Bhutan के साथ में ताकि environment में कुछ मिलकर काम किया सके जैसे की air, waste, chemical management, climate change और कुछ भी ऐसा jointly जो decide कर सकते हैं दोनों मिलकर उनमें काम किया जाएगा भुटान की capital है थिमपूर तो मिलकर हिमालियन रीजन में कैसे चीज़ों को सुरक्सित किया सकते हैं उसके चीज़े मिलकर इंडिया और जो basically Bhutan है वो काम कर रहे हैं तो अगर उन्टियर भुटान के relation के बारे में कुछ देखने के लिए भी आजाता है तो अभी आप लोग उसके बारे में वहाँ पर mention कर सकते हैं ठीक है आगे चलते हैं union cabinet के द्वारे हाँ पर अभी approval दिया गया Kolkata port को एज़े हाँ पर शामा परसाद मुखरजी port ठीक है तो अगर आप लोगों से पूछेगी अभी हाँ पर basically पुजो Kolkata port को यहाँ पर इस port का नाम दिया गया तो शामा परसाद मुखरजी port का नाम दिया गया शामा परसाद मुखरजी जो थे हाँ पर यह 1901 में पैदा हुए 1953 तक हमारे बीच में ने इंडियन पॉल अडिशन बैरेस्टर और एक तरीके से अकेडमीशन भी थे हाँ पर यह यह ministry of industry और इसी के साथ में supply यहाँ पर ministry of industry भी आप लोगो देखने को बने इंडिस्टर है supply और इसी के साथ में प्राइमिस्टर जवाला लेहरुजी का जो cabinet था उसके अंदर यह सर्व की एजर मिनिस्टर है तो question बन जाएगा पॉट के बारे में तो confusion नहीं होना चाहिए कई सारे पोर्ट के नाम change किया रहे, कई सारे cities के नाम change कि आरहे है तो इस तरीके से question बन जा था है कभी-कभी कभी ठीक है तो examiner भी अगर mood में होता है तो इसे-से question पूछ Łट Walom तो फिर confusion नहीं होना है, confusion रहेगा तो फिर लंबे समय तक या दिन रेट पाओगी, ओके, आईए अब आगे चलते हैं, यह एक important, थोड़ी सी scheme में इसके बारे में थोड़ा समय डेटेल में बात करता हूँ, खासकर EPFO के अंदर आप लोगों से जो की, आप लोगों से social security के है, तो उनको अपनी country में कैसे support प्रोवाइड करानी है, तो उसके चलती है scheme निकाल कर लेकर आए, ताकि लोग जो हैं आपर ऐसे हिना गूमे, बहुत सारे दुनिया भर के लोग भार से वापस आए, अपनी country में, COVID-19 के चलते हैं, तो वंदे भारत मिसन किसके चैट यहाँ पर आए गा, तो वंदे भारत मिसन जो था, वो इंडियान एर फोर्स के द्वारा स्टार्ट किया गया, ताकि अपनी country के जो लोग है, जहाँ जहाँ आप उसे में, उनको वापस लाया जा सके, तो उसके चलते हैं हाँ पर फिर स्वेदेश यह scheme आई, इसके चलते हैं हाँ स्किल्ड जो वरकर है, उनको कम से कम आने के बाद में कुछ तो जोग मिलने चाहिए ना, ताकि हाँ पर अपनी जिंद्गी को गुजर बसर कर सके, तो जोइंट इनिस्येट हैं हाँ पर ministry of skill development और entrepreneurship और civil of aviation और external affairs ministry के द्वारा मिलगा, ताकि यहाँ पर चीजों को established कह जा सके, स्वेदेश का aim क्या था, कि database तयार करना है, जो qualified citizen इस particular purpose के देर, ताकि उनको उनके experience और उनके skill के base पर, उनकी जो basically जो भी हाँ पर उनको जो मिल रही है, उसकी जो job की requirement है, वो fulfill की जा सके, तो इसके चलते हैं आपर जो returning citizen है, जो की बाहर से आ रहे थे हैं, तो online स्वेदेश skill card भी उनको provide करा गया, जिसके base पर उनके prospects और जो भी उनकी demand supplies के base में जो भी चीज़े है gap है, उसको fulfill किया जा सके, तो ये स्वेदेश, जो स्वेदेश मूब भी याद है, सारुक खान के आप लोग हो, ठीक है, तो उसके base पर आप लोग याद रसते हैं कि बाहर से आते हैं पर union cabinet के दोरा भी approval दिया गे हाँ पर establish करने के लिए, फर्मकोपिया कमिशन फोर मेडिसन और हमोपैथी, खीक है, तो supporting node office किसके अंदर है, मैंने अभी आप लोग को बताए दिया, इसी के साथ में हाँ पर बेसिकली जो फर्मकोपिया लेबरेटरी फोर इंडियन मेडिसन है आपर उसी के साथ में होमोपैथी फर्मकोपिया है, यह दो central laboratory थी, इस्टेप्लिस की गए थी, गाजियवाद तरप्रदेश में 1975 में, तो इनको merge करकर यहाँ पर यह commission अभी सामने निकल कर आया, जिसके चलते हैं पर यह news में है, तो इसलिए आप लोग कन्फूज नहीं होन हम भी कुछ काम कर सकते हैं, हम भी कुछ काम आ सकते हैं, तो इसके चलते हैं कई बार यह news में रहता है, तो कहने का मतलब यह confusion नहीं है, आगे चलता हूँ, आगे बात करें, world bank के द्वारा release की गई global economic prospect report, तो question तो यही बन जाएगा, सबसे पहले तो global economic prospect report जो है, वो किसके द् पर बोला गया कि आने वाले टाइम में economic growth जो है, वो काफी impact इसकी वज़े से पढ़ने वाला है, severe short or long term impact आप लोग को देखने को मिलेगे, यानि कि एक खतरनाक impact है, short term impact है और long term impact है आपर यह तो EMDE, यानि कि emerging market और developing जो economy है, तो उसके चलते हैं हाँ पर especially, जो खासकर जो vulnerable आ यहाँ पर कहने का मतलब है कि देखिए, आप आज केट में देखिए, अगर माले यह आज केट में आप लोग यह सोच के चले कि आए इतनी saving तो कम से कम रखनी है, कि कल को अगर job चली जाती है, तो 6 महिने से लेगे एक साल तक का बिना job भी मिले, तो मेरी जिंदगी चलती र होने चीए, तो उसी के बारे में थोड़ा आप लोग मोटा मोटा idea रख सकते हैं, ठीक है, आगे अगर बात करें, एक important news आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, एक agreement की बात कि यहाँ पर basically finalize किया गया है, चाइना पाकिस्तान के बीच में, यह कि इसके बारे में यहाँ पर basically हो जो hydro power project है, आखिर मैं इसके बारे में क्यों discuss कर रहा हूँ, इसके बारे में इसले discuss कर रहा हूँ, क्योंकि चाइना पाकिस्तान एकनोमी कोरिडोर से होता हुआ जाता है यहाँ पर यह, और चाइना पाकिस्तान एकनोमी कोरिडोर जो है, वो इंडिया का जो reason है basically, जिसको normally आ सकता है इस particular project के बारे में, तो यह project कहाँ पर है, जेलम river के उपर आप लोगो को देखने को मिलेगा, और जब आप लोग बात करते हैं, इंडस water treaty के बारे में, तो इंडस water treaty जो थी, वो कब साइन किये थी, 1960, 60, 61, 62, 63, 65, 66, कब साइन किये थी, बता, बता ये चलिए, ठीक है उसमें क्या किया गया था, दो river आप लोगो देखने को, बिसलिए दो system डिवाइड किये थे river के, एक side में इंडस, जेलम और चेनब, जो side में रवी, वियास और सतलज, तो ये division यहाँ पर कर दिया गया था, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, और important बात याद रखेगा, वर्ल्ड बैंक बिचोलिया था, यह नहीं क्यों नहीं कहते हैं कि एक तरीके से जो दलाली का काम करा था बिच में, वो वर्ल्ड बैंक थे हैं आपर, तो इसके चलते हैं यह news में काफी जाते हैं, तो river और project और कहा हैं, क्या क्या बात हैं, तो हलका सा idea अगर रखेंगे, तो confusion आएंगे आप लोग नहीं, चलिए river की बात की जारी के थोड़ा सा और बात कर लेते हैं, अभी बात की जारी है रसे के बारे में, रसे के अंदर भी क्या हुआ, diesel oil spill out होगे हैं आपर basically रसे के अंदर में, और पूरी river की कानी खराब होगी, तो यह रसे के जो basically प्रेजिदे के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो की connected रहती हैं आपर lake, lake प्यासिनों के द्वारा में, ठीक है, तो यह river का नाम और lake का नाम भी आप लोगों से याद रख सकते हैं, जोई question बन सकते हैं, इसी से water jammer जोता है रहा है, फिर यहाँ पर यह प्यासिना river निकल खर लाती है, ठीक है, तो इसके चलते हैं, अगर आप लोगों से कोई पूछ भी लेगी, कहाँ पर यह located है, तो आप लोग बोलेंगे, और यह कहां से question आ गया, ऐसा तो कभी सुना ही नहीं था, क्यों नहीं सुना था, पहले तो आप लोगो ने पढ़ाया है, फिर उसके बाद म आप लोगों ने करा नहीं, फिर बोलोगे, एक्जाम में यार, याद तो आया था, पर लेकिन, वो नहीं कहते, कि मुह तो, वो क्या कहते, डायलोग नहीं कि, हाथ तो आई पर मुह ना लगा, कुछ ऐसा कुछ है न, कुछ डायलोग करके, तो वहीं चेह देखने को या तो एक तरीके से याद कर सके, रिवजन की कमी रह गए, वरना पढ़ाने में कोई कमी है, आप लोगों को देखने को मिले तो मुझे बताइए, वो responsibility मेरी है, पर लेकिन, रिवजन तो यार, मैं आप लोगी जगे नहीं कर सकता, हाँ, कई बार पढ़ा देता हूं, जुरूर रि पढ़ा दे toolkit में थे इखने की बारों का सकते हैं, स्विच नहीं कर सकता हूं, च안 abstraction कर सकते हैं, पोला देखने लिए, तो सकbey है, बार पढ़ा पास ले बारे बार पास पर, तो इंडिया भी रख देते हैं, तो बारद उखने हैं, बार ला, पास ब्रूर भारत बीद्झें वो भी हाँ पर हो गया और इंडिया जो है वो भी हाँ पर हो गया तो argument कुछ तो यहाँ पर basically support में और कुछ अग्वंस्ट में आप लोग को देखने को मिलेंगे तो जो इंडिया का जो नाम है जो foreign origin से निकल कर आ रहे हैं यहाँ पर यह तो एक तरीके से तो इंडिया नहीं तो भारत होना चाहिए basically ठीक है freedom struggle में भी आप लोग ने भारत माता कीज़ें और वो सब चीजें तो इसलिए बात बोलेगी है argument क्या है अगेंस्ट में अगर बात करें तो इनके दोरा बोला गया कि देख यार अगर बात करें समिधान निर्मातों ने भी दोनों उपसन आप लोगो दे रखे कि भारत बोलो चाहिए इंडिया बोलो तो फिर आप लोग क्यों भारत में धिल मिला रहे हो क्यों फालतों में फालतों के इश्यू बना रहे हो आप लोग देख लो education के ऊपर बात कर लो यार इसी के साथ में health के ऊपर बात कर लो employment के ऊपर बात कर लो ये मुद्धे है environment के ऊपर बात कर लो climate change के ऊपर बात कर लो cyber security के ऊपर बात कर लो ये मुद्धे छोड़के ये फालतों के मुद्धे में जाकर सरमारने है बस तो ये सारी चीज़े जो है फालतु में बिना किसी सोचे समझे इस तरीकी बात है कि ये करलो वो करलो अरे समिधान निर्माता उन्हें बना दिया तो क्या दिक्कादार है दून ओफसन आप लोगे पास में ये भी नहीं कोई कहरा कि नहीं तुमको तो भाई साब भारती बोलना है या फ्री ऍडे लिए बोलना है तो ऐसे भी कोई नहीं बोल रहा है तो क्यों फाल्तो वी चीज़े निकल करा रही है पर यह यह地方らा से करु कर ना है जो important कोई दिक्कत नहीं यह आ गरते हैं आगे बढात की बात की जारी है important question आप लोग यहां से बन सकता है बात की जारी है the times higher education Asia के बारे में तो university ranking जब त्यार किया आती है तो इनके द्वारा जब launch की गई times higher education तो इसके चलते हैं इनके द्वारा जो magazine जो London based यहां पर इसके द्वारा यह weekly magazine ने इसके द्वारा publish की गई यहां पर एक particular ranking तो इस ranking में अगर आप लोग बात करिए हमारी country के जो institution है इसे के अंदर तो 36 वे नंबर पर तो है ISC Bangalore ठीक है इसी के 47 वे नंबर पर आपर Indian Institute of Technology रोपर पंजाब के अंदर Indian Institute of Technology इंदोर मजय परदेश के अंदर देखे यह आप लोग इसके बारे में याद रखेगा थोड़ थोड़ा Indian Institute of Technology खरकपूर यानि के वेस्ट बंगाल के अंदर Indian Institute of Technology डहली के अंदर Indian Institute of Technology बोंबे ठीक है तो यह आप लोग याद रखेगा Teaching कैसा है, Researcher कैसी है Knowledge, Transfer किस तरीके ते की जा रही है International Outlook कैसा है इस Particle Institution का तो चाइना के द्वारा Top किया गए हैं आपर तो चाइना की जो यूनिवस्टी हैं आपर वो Top पर रही चाइना की यहाँ पर Singhua जो यूनिवस्टी है इसी के साथ में पैकिंग जो यूनिवस्टी है तो यह Top पर आप लोग के यहाँ पर देखने को मिली अगर बात करें 8 जो इंस्टिटूट है Top 10, Top 100 में हमारे बात करें तो इसके चलते हमारी country की जो 3rd most representation हमारी भी देखने को मिली यहाँ के एशिया के अंदर तो फिर भी हमारी कहीं counting हो जाती है पर लेकिन जब world में जाते हैं तो आप नी ठिकते हम लोग आस पास में तो यह इसके बारे में एक मोटी मोटी से information रखेगा अगर आप लोग को आगे चल कर किसी को बताना भी है पर पढ़ना चाहिए तो एक तरीके से ranking भी आप लोग के सामने कि यहाँ भाई साब इस institution में पढ़ने की तियारी करो तो सही जगे पहुँच जाओगे ठीक है तो यह उनकों आप लोग गाइड भी कर सकते हैं तो आप लोग बोल सकते हैं कि काफी एक टोर्च बीरर है हिंदी सिनेमा के अंदर बात करें मतलब थे तो हाँ पर middle of the road जो सिनेमा के अंदर आप लोग बोल सकते हैं तो निटी की एज में भी रिसेंटली इनकी डैथ हुई अगर बात करें इनकी जो फिल्म थी आपर छोटी सी बात हो गए ठीक है इसी के साथ में आपर चित चोर बात करें आपर रजनी गंदा ठीक है एक रूठा हुआ एक रूठा हुआ फैजा एटीस तो कई सारी ऐसी मूवीज इनके दवारा बनाएगी तो परसनी न्यूज में कोश्चन बन जाए तो कनफ्यूज याना नहीं है एक और इंबोडेंट कोश्चन यहाँ पर आप लोगों से बन सकता है बात की जारी यहाँ पर अंसीविल वोर ठीक है तो पैथलोजी ओफ टेरिरिजम इन इंडिया तो वेद मावा तो इनके द्वारा यह किताब लिएगी तो इनके बारे में आप लोगों से कोश्चन बन सकता है यह भी अभी रिसेंटली हमारे बीच में नहीं रही तो वेद जो मावा है आपर यह फोर्मर प्लिस कमिशनर थे डहली गए तो फोर्मर गवर्नर भी थे मणिपूर, मिजोरम और धारखंड के तो इनके द्वारा किताब यहाँ पर यह लिखे गी थी टेरिजम से लिटर पदम सिरी में मिला 1998 में तो आप लोगों से क्या पूछ जासता है आप लोगो याद रखनी है आगे चलते हैं, नेक्स यहाँ पर बात की जा रही है तो इसके चलते हैं इनके द्वारा जेया जेटली के अधिक्स्ता में एक कमेडिय बनाएगी कि इसको कैसे कंट्रोल करना है यानि कि फिलाल COVID-19 के चलते काफी बड़ी दिक्कत तो आप लोगों को यही देखने को मिली जो pregnant woman थी, उनको डोक्टर की facility नहीं मिल पाई क्योंकि आप लोगों को पता है कि बार बार जो होता है डोक्टर के पास जाना पड़ता है कि बच्चे का size कैसा है क्या क्या दिक्कत चल रही है यानि कि एक तरीके से कैसी growth बच्चे की हो रही है तो वो सारी चीज़ें हाँ पर चेक की जाती है तो उसके चलते हैं आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यह committee मनाएगी कि अभी फिलाल जिसकी वेसे कई बार दिक्कत आने की वेसे कई सारी जो महिलाय उनकी death हो जाती है तो उसके उपर ध्यान देने की बात इनके द्वारा कीगी तो उसकी वेसे अगर कोई question मन जाए तो आप लोगों से committee का नाम पूछ ले जाए या फिर woman empowerment के बारे में कुछ लिखेने के लिए आयता है तो maternal mortality जो rate है वो याद रखेगा एक लाख महिलाय अगर है ठीक है तो एक लाख महिलाय अगर है एक लाख महिलाय अगर बच्चों को जनम देती है ठीक है तो कितने माताओं की death हो जाती है ठीक है तो एक लाख पर कितने माताओं की death हो जाती है बच्चों को जनम देने में तो यह हाँ पर basically date निकाला जाता है तो important है कोई confusion नहीं होना चे एक question बन जाते है कई बार इनके ओपर ठीक है आगे बात करते हैं हाँ पर यह important news है आप लोगे लिए बात की जारी बेसिकली energy efficiency service limited के बारे में तो देखे पहले तो मैं बोलूँगा जो news में आप लोग को बता रहा हूँ न यह रटनी नहीं है सुनते रहो बस समझते रहो और enjoy करते रहो अगर रटने इनको बैठ जाओगे तो सारी सर से निकल जाएंगी सर से खतम हो जाएंगी चीजे बिल्कुल याद कुछ नी रहने वाल है तो समझने की कोशिस करो थोड़ा सा enjoy करने की कोशिस करो जैसे पढ़ाने में मज़ा ले रहो ऐसे आप लोग सुनने में मज़ा लो तो लंबे समय तक चीजे याद रख पाऊगे एनर्जी एफिसेंसी सर्विस जो लिमिटेड है उसके दोरा पार्टनर्सिप किए गए USA के साथ में और बोला गए हाँ पर USA की जो एजेंसी है Agency for International Development तो इनके दोरे आपर मेहत्री प्रोग्राम लोंच किया गया तो याद रखेगे हैं आपर जो मेहत्री प्रोग्राम लोंच किया गया तो इसका बेसिक परपज यह था कि Healthy and Efficient जो हैं आपर Healthy और Energy Efficient Building बनानी है ताकि Energy जो है उसको ढंग से Utilize के जा सके तो इसके चलते Healthy Energy Efficient जो Building Initiative है इसका बेसिक परपज यह था कि एक तरीके से खासकर Renewable Energy पर Focus देकर चलना है ठीक है एक तरी से Coast Efficient जो Energy आप लोग को लेकर चलनी है तो इसके कोई Building बना रहे है ठीक है तो उसके ओपर कैसे Cooling करने है तो AC का Use नहीं करके कोई और सिस्टम अगर आप लोग वहाँ पर लगा दो कुछ इस तरीके से Building बनाए कि उसके अंदर ठंडक बनी रहे है तो ऐसा कुछ काम कर सकते है जिस तरीके से आगे बात कते हैं ये एक important news आप लोग के लिए बन सकती है आपर Road Transport and Highway Ministry किस के अंडर में है तो नितिन गर्करीजी के अंडर में है तो अभी क्या होता है कई बार highway पर दे कई सारे जानवर आप लोग ने देखोंगे मरे पड़े रहते है पता चला कोई road accident हो गया पर कोई गाड़ीच को चल कर चलेगी तो prevent of the human or animal mortality on highway तो यानि के इनसानों की और यहाँ पर animal की जो death होती है highway के उपर उसको रोखने की बात के गई Ministry of Road Transport and Highway नितिन गर्करीजी के द्वारा तो इनके द्वारे हाँ पर United Nation जो development program है उसके चलते awareness campaign भी हाँ पर चला गया ठीक है UNDP तो उसके चलते हैं हाँ पर basically यह देखने को मिला कि 5 lakh road accident होते हैं अर साल हमारी country में जिसके चलते 1.5 lakh के करीब लोगों की जान चली आती है तो यह तो वोट death हैं जिनको हम लोग बचा सकते हैं अपर लेकिन नहीं बचा पाते हैं तो उसके को रोखने की कोशिसे हाँ पर करनी चाहिए तो National Highway of Radio of India जो है वो यहाँ पर important organization है जो की setup की गए थी 1998 में Ministry of Road Transport and Highway तो उसके चलते program के implement करने की बात की जाती है तो यह है basic information इसके बारे में basically होता क्या है देखिए अगर कोई भी ऐसा road accident हो रहा है यह वो चीज़ें जिनकों लोग बचा सकते हैं ऐसा तो नहीं है जिनकों लोग रोक नहीं सकते हैं तो नोर्मल सी चीज़ें इनकों लोग आसानी से रोक सकते हैं अपर लेकिं नहीं रोक पाते हैं तो इसके चलते कई बार ऐसी दिक्कते देखने को मिल जाती है आगे चलते हैं आपर Indian Air Force के बारे बात की जारी है Indian Air Force के द्वारा डवलफ किया गया और manufacture किया गया है आपर Airborne Rescue Port for isolated transport जिसको नाम दिया गया ARPIT ठीक है तो basically क्या fund है यहाँ पर यह एक तरीके से यह एक तरीके से utilize के जाएगा कोई भी हाँ पर critical अगर condition बनती है ठीक है तो उसके चलते हैं हाँ पर यह situation है उसको पेसेंट को वहाँ से निकालने के लिए अगर माले जो कोई ऐसा है कि high altitude पर रह रह रहा है क्रीन सरे अलग उल्टे सीधे एरिया में रह रहा है तो कैसे उसको बचा के वहाँ से लाय जा सकता है तो उसके चलते हाँ पर यह basically program Air Force के द्वारा आगे बात करते हैं यह important news है आप लोग के लिए बात की जा रही है कोईला जो इंडिया subsidy है Western Call Limited जिसको WCL बोला गया उसके द्वारा तीन नए cold mine जो है महरास्टा और मज्जा पर देश में आपर खोली गी जो कि 2.9 million ton capacity के आप लोगों देखने को मिलेगी तो company के द्वारा surveillance system यहाँ पर लाए गया जिसका नाम देखा गया WCLI तो अगर आप लोगों से कोई पूछ ले डिरेट किया रही है WCLI क्या है तो आप लोग यह बोलेंगे यह क्या आगया कोई आप होगी बीमारी तो नहीं उसको ठीक करने के लिए काम किया रहा है तो यहाँ पर western coal field जो limited है यह तो हो गया यह और आई है एक तरही से monitor करना कि 15 major जो mining company है country के अंदर उसके ओपर कैसे ध्यान देना है तो इसके चलते एक app भी लाए गया जिसका नाम रखागा है समवाद यानिके connect के जाए जो employee है रो श्टोक होल रहा है कि जहाँ पर भी कोईले की खुदाने है जहाँ पर भी यो काम कहा रहा है उसके चलते कोई confusion नहीं देखने को मिले तो एक particular system के तुरू यह आपर यह काम किया गया तो उसकी वज़े से यहाँ पर यह news में आ गया तो इस तरीके से अगर आप लोगे mind में clarity देएगी तो आप लोग confusion में नहीं आएगे तो यह कुछ बाते हैं जो आप लोगो बता होने चीए तो direct आप लोगों से समवाद app के बारे पूछ लिया WCLI क्या है यह किस ministry के क्या चीज़े हैं कहां कहां पर क्या गया है तो कुछ confusion नहीं होना है बिल्कुल clear mind में होना है ठीक है आगे चलते हैं यहाँ पर बात की जा रही है ministry of personal and public grievance के बारे में के द्वारा launch किया गया क्या है यहाँ पर basically इनके द्वारा यहाँ पर integrate किया गया 18th bench जो यहाँ पर Central Administrative Tribunal जिसको CAT बोलते हैं आप लोग तो यहाँ पर किस के लिए यह है Union, Territory, Jumoo, Qasmir औ, Ladakh के लिए तो CAT काम क्या करता है तो basically एक तरीके से Administrative Tribunal आप लोग बोलते हैं कई बार देखाओगे यह एक्जाम में कोई घपले बाजी होगी तो अब लोग क्या करते हैं एक्जाम में घपले बाजी होगी तो तुरंत यहाँ पर Tribunal के अंदर केस चला जाता है CAT उसको देखता है तो फिर सिस्टम होता है तो फिर चीज़े निकल कर आते है तो उसको solution निकाला जा सके ताकि court के ओपर burden ने रहे तो पहले ही पहले matter को निपका जा सके तो Central Administrative जो Tribunal ले इस्टेबिस किए गये थे Article 323 A के तहत है आपर समिधान के हिसाब से तो basic information आप लोगों से यह बन जाएगी हाँ पर कि यह किस article में रहता है और जो moment का समीर तो आप लोगो वैसे ही पता है यह निउस में कितना रहता है तो इसलिए confusion आना बिलकुल भी नहीं है तो इसके बारे में आइडिया रखेगा इसके chances को जादे ही है अब की बार question आने कि इसका reason बहुत बड़ा आप लोग बोच सकते हैं तब से COVID-19 आया तब से बहुत सारे बच्चे जो है वो exploitation का सिकार हो गए तो इहां से question इसलिए आप लोगे बनने के chances बन सकते हैं यहां पर अगर बात करें आपने समिधान के अंदर अगर आप लोग जाएंगे तो पार थर्ड में यानि कि इंसानों का exploitation जो किया जाता है तो उसके बारे में बात करेंगे Article 23 के अंदर तो समिधान के अंदर ये direct question कई बार आप लोगों से पूछा गया इस particular article के बारे में एक important article है Article 24 तो Article 24 तो आप लोगों बता है मुझे वैसे भी याद रहता है तो यहाँ पर बात करें Article 24 जो है यहाँ पर ये child labor को रोकने की बात करता है बात करता है कि 14 years से नीचे का कोई भी बच्चा जो है किसी भी हजार्स industry में किसी भी इस तरीके के area में जहाँ पर mining बगरा है कोई factory ऐसी हो जहाँ पर जान जाने का ख़त रहो हमाँ पर बच्चा काम नहीं करेगा तो इसी के चलते हैं अगर international level पर कोई काम करता है तो है international labor organization तो world day against child labor 2002 से इसनी start किया और focus यही था कि बच्चों को labor से हटाय जाए और effort यह था कि labor को eliminate के जाए बच्चों की और उनको education के अंदर डाला जाए तो health और education यह बच्चों की सबसे बड़ा focus का area यहाँ पर बना तो यह है international labor organization का focus area ऐसे question आप लोगों से पूछे जा सकते हैं अगर defense की आप लोग तैयारी कर रहे हैं और UPC के अंदर भी आप लोगों से जैसे की हाँ से question बन जाएगा कि official secret act के बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है क्योंकि recently अभी हमारी country में क्या हुआ राइस्थान के अंदर में राइस्थान police के दौरा deserts chase करके हाँ पर यह एक operation start किया गया जिसमें यह पता चला कि हाँ पर जो कुछ employee थे वो क्या कर रहे थे basically हाँ पर कुछ लोग थे हाँ पर जो की एक तरीके से military intelligence के दौरा है हाँ पर input निकल कराएगी जो sensitive information है वो पाकिस्तान की ISI को यहाँ पर दी जा रही है तो इसके लिए हाँ पर यह operation चलाएगया military intelligence के दौरा और यहाँ पर यह operation तो था है 19 में चलाएगया तो अभी हाँ पर फिल से news में आया है जिसमें two civil defense employees जो थे जैपूर based तो उनके चलते हैं पर यह चीज़े देखने को मिली तो इस तरीके से अगर background information के बारे में हलका सा idea रहेगा तो confusion नहीं होगा ठीक है आगे बात करते हैं 3000 हजार साल पुराना यह basically man temple की बात की जा रही है discover किया गया मेक्सिको के अंदर तो इस तरीके से इसके बारे में याद रखेगा थोड़ सा अपनी country compare में अगर आप लोग देखेगा मेक्सिको तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा ठीक है यह हो गया मेक्सिको इसी के नाम पर Gulf of Mexico भी आप लोग को देखने को मिलता है तो यहाँ पर यह basically आप लोग को जो देखने को मिल रहा है यह basically पुराने जो states देखने को मिल रहे है पुराने जो मकान वगरा जो घर वगरा हुआ करते थे तो बोला गया कि यहां पर इनको भी found किया गया तो जब देखा गया तो यहां पर एक ancient civilization देखने को मिली इसको oldest oldest और largest monument बोला गया पुराने time पर किस तरीके से लोग रहते थे अगर आज की data में आप लोग बात करें तो कई सारी civilization आप लोग कोने सुनाओगा तो यह कहीं न कहीं पुराने time में भी एक पुरा proper develop area आप लोगों को देखने को मिलते हैं तो उसी की study अभी हाँ पर किये गई तो मैं हम temple जो है वह ही पर ही अभी discover किया गया तो confusion आप लोगों को नहीं रखना है आगे चलते हैं यह detail में मैं आप लोगों से distance करूआ क्योंकि important news है और direct question भी आप लोगों से कई बार बन जाते हैं हमारी country में जिसको education ministry आज की date में बोलते हैं पहले उसको ministry of female resource development बोला करते थे तो उसके द्वारा इंडिया ranking 2020 जब तयार की गई तो higher educational की जो ranking गई तो इनके base पे basically 5 parameter होते हैं जिसके base पर यहां पर यह ranking त्यार करते हैं ठीक है पहला होते है teaching और learning resource कैसे हैं दूसरा होते हैं यहां पर basically जो research और professional practice कैसे चल रही है graduation outcome इसी के साथ में outreach और यहां पर जो inclusivity होती उसको देखते हैं और perception का है उसके बारे में वो देखते हैं तो total मिलाकर यह 100 हो जाएगा इस 100 में से आपर अलग-अलग 30, 45, 15 और 10 यह distribution किया जाता है interesting चीज अभी हां पर यह किया गया इसके चलते जो 2020 की ranking लाएगी कि dental जो institution है उनको पहली बार इसके अंदर entry की गई जिसको Indian ranking के तहत अब तयार किया गया तो यहां पर total मिलाकर 10 category में जो subject domain को जहां में रखते हुए यह ranking तयार किया थी है पांस consecutive edition में अगर आप लोग बात करेंगे हैं अब तक तयार किया जा चुके ministry of human resource and development के दोरा और यहां पर जो यह तयार किया जाता है basically national institute ranking framework यह यहां पर 2015 में हमारे दौरा launch किया गया था अगर यहां पर overall तरीके से अगर आप लोग देखिए तो overall में top किया गया IT मदरास के दौरा अगर नहीं के देख सब में total मिलाकर combine देखेंगे इसी के साथ में हाँ पर university में जो top किया गया जामिया हमदर्द जो न्यू डैली है medical में ओल इंडिया इंस्टिटूट जो science यानि के aims आर्केटेक्चर में बात कि जारे इंडिया इंस्टिटूट ओफ जो technology खरकपुर लोग के अंदर बात कि हलका हलका सभी अगर आप लोग आईडिया रख सकते हैं वो रटना तो नहीं है फिर से मैं वही बोलूँगा आप लोग क्या करना है चीजों को पोजिशन पर science और research output के मावले में पांच पोजिशन जो आप लोग में हाप पर देखने को मिलेगी अगर बात करें हम लोग यह आप तो इसमें USA यानि के United of scientific and industrial research ठीक है तो इसमें overall अगर आप लोग देखेंगे 116 पोजिशन पर है इसी के साथ में Indian Institute of Science जो बैंगलूर है वो 184 पोजिशन पर है तो यह हमारी country से लिटेड कुछ information हो गई तो basic information है चोड़ी चोड़ी हलका हलका सा idea रख सकते हैं इसके बारे में आगे चलते हैं रमन मेकसे से अवोड के बारे में आप लोग ने कही बार सुना होगा और खासकर अगर किसी particular individual को दिया जाते है sorry तो यहाँ पर इसके बारे में आप लोगो थोड़ा सा idea रखना है basically यहाँ पर यह हुआ क्या भी क्यों न्यूज में हुआ था क्योंकि normally हर साल यह award दिया था था पर लेकिन अब की बार COVID-19 के चलते हैं इसकी ceremony जो है वो यहाँ पर disrupt कीगी जिसके चलते हैं यहाँ पर यह news म से Asia का Nobel Prize भी बोला जाता है individual organization को यहाँ पर यह award दिया जाता है अगर बात करें सबसे important बात यह है जब 1950 में यह award स्टार्ट किया गया था 1958 में तो उस टाइम पर जो विनुवा भाबे है इंडिया के तो first recipient इसके बने थे यह हमारे देश में सबसे पहले हमारे देश वासी को स सिदा सिदा यह कि अपनी country से लिटर यहां पर यह start हो था ऐसा ही जो एक अवोड है यह आप लोग देख से यह भी बड़ा प्यार है यह बात कि जा रहे हैं पर किसके बारे में वर्ल्ड फूड प्राइस के बारे में तो वर्ल्ड फूड प्राइस जैसे रमन मेक्सिस है और इनको यहां पर सबसे पहले यह अवोड दिया गया अगर बात करें बेसिकली प्राइस जो यहां पर देखने को मिला तो डोक्टर जो नोबल प्राइस विर्ण थे 1970 में ठीक है तो वहां से चीजे कुछ इस्टार्ड देखने को मिली इसके साथ बात करें वर्ल फूड प्रा ट्रोच डिवलफ के गई जिसमें इंक्रीज बढ़ाई जा सकती है फूड प्रोडेक्शन को बढ़ाने का तरीका एक तरीके से और यहां पर रिसोर्स इस और जो जो क्लाइइमेट चेंज के बारे में बात करें कहने का मतलब यह कि क्लाइमेट चेंज के चलते जो इन्वान पर जो नुक्सान पढ़ रहे हैं उनको साइड में करकर यहां पर यह अच्छा काम करेगा तो रतनलाल नाम याद रखेगा रतनलाल जी को हैं आपर 2020 का यह फूड प्राइस दिया गया है सबसे पहले किसको मिला था MS. Swaminathan साब को मिला था तो यह वो basic information है जो कि आप लोग confusion में नहीं रखना चाहिए इसके चलते हैं आप लोगे mind में किलाइटी रहनी चाहिए ठीक है आगे चलते हैं नेक्स यहां पर बात की जा रही है यह है Kathy Sullivan ठीक है तो अगर बात करें first American woman जो की space में वो की थी 1984 में तो first woman बन गई है fifth person in the history जिनके द्वारे हाँ पर challenger deep के अंदर entry मा पहुची यानि कि space में पहुची एक तो सबसे उचाई पर और दूसरे आपर समूदर के नीचे पहुची सबसे गहराई पर तो challenger deep जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा deepest point है अर्थ के अंदर अगर आप लोग इस पर जाएंगे तो इसके चलते हैं आपर यह news में है आपर मैरा इने ट्रेंज के बारे में आप लोगों ने सुनाओगा तो इहाँ पर challenger deep आप लोगों को देखने को मिलेगा तो इसके विज़े से यह news में है आपर याद रखेगा अस्टेले के थोड़ा सा उपर जाएंगे तो exact location आप लोगों को इहाँ पर देखने को मिलेग यूनियन मिनिस्टर जो earth and science के द्वारा तो इहाँ पर जो integrated flood system है आपर यह इसका basic purpose यह है कि हम लोग flood को रोक सके रोक तो नहीं सकते हाला कि flood के बारे में पहले information बताए जा सके तो अपना systematic तरीक से कुछ ना कुछ solution निकाल सके जिसको basically अगर बात करें तो in flow बोला गया है integrated flood system जो है develop किया गया union ministry of earth and science के द्वारा request की गयी थी municipal cooperation of greater Mumbai है उसके द्वारा तो यह मुंबई में हाँ पर basically flood को रोगने की कोसिस के लिए आपर यह तियार किया गया था तो कई बार ऐसी चीज़ा आप लोगो देखने को मिल जाती है अगर बात करें बार के बारे में तो अगर पर्धान मंतरी मुद्रा योजना के बारे में तो पर्धान मंतरी मुद्रा योजना जो है यह basically कैसे डिवाइड रहती है किस तरीके से क्या क्या बाते हैं कभी start किये थी तो सारी बाते आप लोगो बता देता हूँ ताकि पूरा scheme तयार हो जाए अगर EPFO अगरे की त्यारी क करें तो direct question आप लोग यहां से बन जाएगा micro unit development और जो refinance agency है यह basically इसको मुद्रा बैंक के नाम से आप लोग जानते हैं यह 8 April 2015 में इसको start किया था Mumbai में इसका headquarter आप लोगो देखने को मिलेगा छोटा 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 finance देना यह इसका basically काम रहता है इसमें तीन category में divide किया ग का अगर किसोर के बारें बात करें तो 5 लाग तक का और तरुन के बारें बात करें तो 10 लाग तक का आप लोग यहां पर target basically इनका देखने को मिल जाता है government के द्वारे decide के जाता है यहां पर basically यहां पर additional 1 trillion यहां के 14 million के करीब जो allocate के जाएगा 40% से 35% किसोर और 25% तरुन तो यानि यह कहने का मतलब यहां पर यहां पर यहां कि पैसा ऐसे distribute के जाएगा ताकि अच्छे से startup अगर भी start हमारे देश में हो सके और चीजों को support किया जा सके eligibility क्या है अगर यहां से लेने तो small manufacturing unit होने चाहिए कोई soap keeper हो कोई fruit और vegetable vendor हो या फिर कोई artisan हो यहां पर तो उनको यहां पर यह service providing कराए जाएगी तो मुद्रा bank के बारे में अगर आप लोग उसे कोई पूछ ले तो मुझे नहीं लगता है कि confusion होना चाहिए अब यहां से अगर question भी आएगा तो उसका answer आप लोग आसाने से कर पाएगे तो बिल्कुल free mind होकर चीजों को सुनना चाहिए हमेसा इस तरीके से आप लोग उनक पर plantation करने की कोसिस करते हैं तो 28 जून को start किया गया और 12 जुलाई तक यहां पर यह पहुंचा यानि कि जब हमारी country में monsoon आता है कब आता है आप लोगो बता है जून के महिने माता है तो जून जुलाई अगस्ट और September यह time वो है जहां पर आसानी से आप लोग अच्छे से क प्राम कर सकते हैं तो संकल्प जो पर है वो इसी के लिए हाँ पर आप लोगो देखने को मिलेगा तो प्राइमिस्टर नरिंद मोदी साब के द्वारे हाँ पर basically यह planting की बात किये तो एट बुला गया कि at least five tree हर एक जो office campus है जहां पर भी आप लोग लगा सकते इसको लगाई एंशोर करेगा clean or healthy environment यह ministry of culture के बारे बात करें अगर इसके बारे में याद रखेगा कई सारी चीजे recommend किये जैसे कि बरगत का हो गया आवला हो गया पेपल हो गया आसोक हो गया बेल हो गया जैसे बेल पत्तर होती है तो यह कई सारे पेड़ हाँ पर recommend किये यह basically herbal की category में आते basic वो information है जिसके बारे में कोई confusion आप लोग के mind में नहीं होना चाहिए ठीक है question बन जाए तो आप लोग को बिलकुल इसके बारे में clarity होनी चाहिए ठीक है आगे चलते हैं आपर next जो बात की जा रही है United Nation Office on Drugs and Crime तो UNODC इसके बारे बात की जा रही है तो 2020 World जो drug report है आपर कहां पर drug supply हो रही है क्या क्या कंजर्ट सुन रहा है क्या क्या चीए देखने को मिलती है हमारी country में इसके लिए action plan बनाए गया कि नसा मुक्ती भारत लेकर आने नसा मुक्ती भारत रहेगा तो चीजों का solution हम लोग निकाल पाएंगे न तो annual plan 2020-21 में देखने को मिला इसके ल पारे में ये information है जो कि आप लोगे mind में कोई confusion ने डाले तो international level पर report कोन तयार करता है हमारी country में क्या plan है कोन सी ministry तयार करती है कहां पर इसको implement करने की बात की जा रहे है तो सारी चीजे पूरी कहानी आप लोग को छोड़ी सी news में आप लोग को बचा दी ठीक है आगे चलते ह एजुकेशनल सैंटिफिकेट इन कल्चर ओर इसको नाम से आप लोग जाते हैं 2020 ग्लोबल एजुकेशन मोनेटरिंग रिपोर्ट इसके द्वारा तयार की गई देखिए यहां पर हो गया क्या हो गया यहां पर वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट किसके द्वारा इसके द्वारा एसे हैं जो एजुकेशन का एक तरीके से धंग से फायदा नहीं उठा पाई उनका एजुकेशन ही मिल पाई तो रिजन यही था उनके पास में ना इंटरनेट था ना कोई फैसिलेटी थी तो उनको यह दिक्कत जहलनी पड़ गई यहां पर तो इसकी विज़े से यहां पर नियूज बन गई ठेक हैं आगे चलते हैं निक्स्ट इंपोटें नियूज के और बात की जारी है फाइननस सेलेक्शन टास्पोर्स के बारे में तो एफ एटीफ के बारे में जब भी बात करो तो पाकिस्तान जरूर याद रखना क्योंकि पाकिस्तान के चलते बार-बार च यहनि कि money laundering की जा रहे है money laundering मतला गलत तरीके से कमाया गया पैसा उसको सिस्टम में लाने की कोशिस की जाती है और wildlife trade भी हाँपर किया जाता है यहनि कि जनली कोई भी जीव जंतो है उनको बेचने की कोशिस की जाती है illegal तरीके से तो wildlife trade खासकर जो global level पर threat की category में है तो उसक अब इनके दोरह रिपोट त्यार किये हैं कि अगर बात करें तो हहाँ पर बात की जा रहे हैं illegal wildlife trade के बारे में और money loarning के बारे में दोनों को मिला कर काम किया जा रहे हैं तो इसको रोकने के बात की जारे हैं estimation ये लगा जा रहे है कि हाँ पर 23 billion का ऐसा कोई trade यहाँ पर आप लोगों देखा होगा, तो वो illegal तरीके से होता है, क्योंकि उस चीजों को यहाँ पर basically allow नहीं किया जाता है, उनको रोका जाता है, पर फिर भी हाँ पर आप लोगों इस चीजे नोर्मली देखने को मिल जाती है, तो उसके बारे में basic information है, कोई confusion माइंड में नहीं होना चा आज से news में नहीं है, बहुत दिनों से news में है, आर्टिकल 340 यहाँ पर basically बात कर रहा है कि OBC, other backward classes के अंदर sub-categorization करने हैं आप लोगो, यहाँ कि OBC के अंदर जिनको reservation का फाइदा नहीं मिलता है, उनको reservation का फाइदा पहुचाने की कोसिस करनी है, तो sub-categorization with the other backward classes, तो यह बहुत सकते हैं, इनको यह बोला गया कि OBC के अंदर sub-categorization आप लोगो करने हैं, तो उसी के वेसे आपर यह news में है, तो Department of Social Justice और Environment के तैत यहाँ पर यह चीज़ा आप लोगो देखने को मलती है, तो कोई confusion नहीं होना चाहिए, अगर पूचे की sub-categorization कि इस article के तूरू च इट की age में, इनकी death हुई, बाल भवन, अगर बात करें, इन राज कोट 1940s में, तो इक इनके द्वारा कई सारे काम किये गए, इवन quit India moment में भी participate किया गया, ठीक है, तो यह important है, quit India moment कब celebrate कब से start हुआ था, तो याद रखेगा, 8 अगस्त से यह start हुआ था, 8 अगस्त 1942, ठीक ह आप लोगों यह बताना है, कहां से इसको start किया गया था महात्मा घादीजी के दौरा, यह question आप लोगों को बताना है, जो कि question की form में भी आप लोगों से कई बार पूछा जा सकता है, ऐसे map-based question कई बार आप लोगों से बन जाते हैं, और यह question जो controversy में रहते हैं, उसमें तो खासकर भाग भाग कर question पूछ जाते हैं, बात के जारी जापान के दौरा अभी अप्रूव किया गया है कि एक particular island जो है, उसका नाम change किया जाएगा, तो यह जो island है जिसका नाम change करने की बात के जारी है, control किया जाता है, basically Tokyo यानि के जापान के दौरा, और यह news में भी है, और इसको तौन सिरो के change करकर यहाँ पर इसको basically तौन सिरो सिंकागू, तो यह नाम अभी हाँ पर किया जा रहा है, अगर exact अगर आप लोग यहाँ पर इसको देख पा रहे हैं, तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा, यह जो particular आइलेंड है, तो इस particular reason में आप लोग क नहीं रहना है, ओके, आगे चलते हैं, यहाँ पर यह काफी important news आप लोग इसको बोल सकते हैं, हमारी country के प्राइमिस्टर मोधी साब के द्वारा भी हाँ पर इसको basically एक tribute पे गया गया बात की जारी है, हुल दिवस के बारे में, तो हुल दिवस जो हैं यहाँ पर यह basically यह ज जारखंट के अंदर जब आप लोग जाएंगे, तो जारखंट के अंदर आप लोग ने इस्टी में पड़ाओगा संथाल जो rebel के बारे में, तो उसी से एलेक्टेट जो संथाल ट्राइबल है, वो यहाँ पर basically इस day को celebrate करते हैं, तो यह जो day है यहाँ जो celebrate के जाता है, तो 30 जून को यह day celebrate किया जाता है, basically 30 जून 1855 से लेकर यह 3 जनवरी 1856 तक यहाँ पर यह moment चला था, जिसको संथाल, हुल या रिबेलन या फिर हुल दिवस के रूप में भी आप लोग यहाँ पर जानते हैं, अगर सेंटर के बारे में आप लोगों से कोई पूचे तो यहाँ प सिदो मुर्मू, ठीक है, और इसी के साथ में हाँ पर कानो मुर्मू, ठीक है, तो जिनके द्वारा अपनी last सांसों तक यहाँ पर रडाइक के गई, तो इसी तरीके से आपर दोनों को एक तरीके से salute भी यहाँ पर दिये जाता है, इसके बारे में आप लोग एक आइडिया रख सकते हैं, ठीक है, तो कई बार question बन जाते हैं, तो confusion नहीं होना चाहिए, स्टी के साथ में current को mix करकर भी question आप लोगों से पूछे जाते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं, यहाँ पर बात की जारी है, union cabinet के द्वारा, हमारी country में इनके government के द्वारा, space sector में boost करने के लिए private sector ताकि आकर investment करें, तो इसमें अभी इनके द्वारे यहाँ पर Indian National Space Promotion and Authorization Center, जिसको INSPAC, यह यहाँ पर basically provide करेगा level playing field, ताकि private sector वाले भी आकर यहाँ पर space में एक तरीके से, उन्हें करें सपोर्ट कर सकें, ठीक है, वो भी आकर यहाँ पर interest ले सकें, तो इसलिके चलते हैं, ज आगे आना चाहिए, ठीक है, यह important news बन सकती है, आप लोगो बता है, इसराइल और Palestine दोनों आमने सामने खड़े लाते हैं, और कई बार यहाँ पर news में भी राते हैं, तो इंडिया के द्वार अनॉंस किया गया है, 100 million US dollar United National Relief and Work Agency for Palestine, यह इन Near East अगर बात करें, तो UNRWS को बोल इसी बन गए थी, अब इंसान जो है, रिफ्यूजी कोन होता है, जो अपने एरे को छोड़ दर किसी दूसरी एरे में जाता है, तो अब खाना, पीना, दाना, एक एक चीज, उसके लिए सारी चीज़े दिक्कत में बढ़ जाती है, तो जिंदा रहने के लिए, तो रोटी सही रास्ता दिखाने के लिए, तो ये बेसिक इंफॉर्मिसन है, कन्फुजी आना नहीं है, आगे चलते हैं, आपर, ओल्मोस्ट एटीन मन्त आफ्टर, जो रिजब बैंको फिंदे के गवर्नर है, उर्जित पटेल साहब उनके द्वारा, उनको अपोइंट किया गया है, National Institute for Public Finance and Policy, जब वो रिटार हो चुके तो उसके 18 महीने बाद में, यहाँ पर इनको इस पट्यूलर पोस्ट पर बैठाया गया, तो यह काफी important एक think tank है, तो आप लोगों से पूछे, National Institute of Public Finance and Policy, तो इसके चेर्मेन किसको बनाएगा है, तो उर्जित पटेल साब को, यह काफी important Autonomous Organization, Ministry of Finance के अंडर में आती है, और एक तरीके से हाँ पर आप लोग बोल सकते हैं कि काफी important role play करती है, ठीक है, तो यहाँ पर Ministry of Finance के साथे मिलकर यहाँ पर काम करती है, कई सारी State Government और जैसे Planning Commission हो का पुनाने टाइम पे, उस तरीके से इसे नीत आयोगा है, आज चेर्ट में आप लोग चाहे तो उसको private रख सकते हैं और चाहे तो किसी को बता सकते हैं, यानि कि आप लोग योपर कोई pressure नहीं डालेगा, तो section 94 जो है representation of the people act जो है, वो यहाँ पर आप लोग को ये power देता है, कि choice जो है, वो voter की है, कि उसको confidence रखना है, या फिर उसको disclose करना है, अपनी जो particular vote को, ठीक है, तो इसके चलती information जो है, वो खुद उसको अपर depend करती है, कि वो उसको कैसे लेकर चलना चाहते है, ठीक है, तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, कि आप लोग कोई force fully बोलेगा, यार तुमको दिखानी है, कि इसको vote दे कर आयो, और आप लोग को उसको pressure में आकर दिखाना पड़ेगा, तो यह बिल्कुल भी हाँ पर नहीं है, ठीक है, तो basic information है, याद रखेगा, बाकि यहाँ पर अगर बात की जाए, तो यह बात की जा रही है, यमन के बारे में, तो यमन में आप लोग को स्कोटर आइलेंड आप लोग को देखने को मिलेगा, तो उसके बारे में अगर आब बात करें, तो उसके चलते हैं यहाँ पर यह news है, ठीक है, तो यह Arabian Sea के अंदर काफी important एक area है, तो अभी यहाँ पर आप लोग को पता है, काफी large scale पर यहाँ पर Saudi Arabia के द्वार अटेक कियेगे, तो कई सारी territory जो है, वहाँ पर वो अभी recently news में है, यह देखे, ठीक है, यह रहा है आपर, exact location, ठीक है, तो यह है particular island जो recently अभी news में है, अपनी country compare में आप लोग देखते हैं, यह यहाँ से देखेगा, यह होगया island, यह अपनी country होगी, ठीक है, तो confused आप लोग को नहीं होना है, तो इस particular island के बारे में हाँ पर बात की जा रही है तो अभी southern area के जो separatist हैं, यहाँ पर उनके द्वारा यह role play किया गया, यहाँ से, basically जो एक तरीके से आप लोग बोल सकते है, Saudi Arabia back force है, उसको भी basically driving out force, यहाँ पर एक देखने को मिलेगा है, यह जड़ब देखने को मिलेगा है, यह जड़ब देखने को मिलेगा है, यह तो को रेटनी है, ठीक है, आसाम के जो चीपनिश्टे हैं, उनके द्वारा अभी order दिया गया था, arrest करने के हैं आपर, एक नाम था, जिसका नाम था है, यहाँ पर गर्ग चटर जी, ठीक है, जिसके द्वारे हाँ पर basically Chinese invader describe किया गया है, आपर चाउलूम, चाउलूम सुपका को, तो उसके चलते हैं, यहाँ पर यह news में आ गए थे, तो चाउलूम यहाँ पर यह सुपका है, यह 13th century में काफी important एक ruler थे हाँ पर यह, जिनके द्वारा a home kingdom found किया गया था, असाम के अंदर, तो यहाँ पर अगर बाहत करें आपर, तो सुपका जो है, यह leader थे a home kingdom के, तो इन की जिसका नाम रखा गया, सत्यभामा, ठीक है, S-A-T-Y-A-B-H-A-M-A, तो science and technology योजना फोर आत्म निर्बर भारत in mining advertisement, तो mining advancement, ठीक है, तो इसके चलते हैं एक portal बनाएगा, science and technology से related जो भी program है, कैसे design की जा रहा है, क्या develop की जा रहा है, क्या implementation की जा रहा है, तो उसकी information आप कर सकते हैं, क्या progress यहाँ पर चल रही है, financial, technical, जो report है, वो भी हाँ पर आप लोगो देखने को मिलेगी, basically, तो यह कुछ basic information है, इसके बारे में, तो भामा, यह सत्य भामा, पूछे portal किस से लिड़ रहा है, और क्या-क्या चीज़े है, तो हलका सा idea रख सकते हैं, ठीक है, आप लोगो देखने को मिलेगी, तो यहाँ पर नोयाल रिवर है, जो कि ट्रिब्यूटरी है, कावेरी की, तो उसके साथ में connected है, आपर यह, ठीक है, तो संगम literature में यहाँ पर यह माना जा रहा है, कि इसके बारे में mention किया गया है, तो काफी important archaeological site जो है, अभी हाँ पर हाथ लगी है, state archaeological department के द्वारा, तो तमिलनाडू के अंदर यहाँ पर यह site है, संगम literature में इसके बारे मैं mention है, तो कुछ basic information है, जो कि आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं, कन्फूजी आना नहीं है, ठीक है, आगे चलते हैं, यह important news आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, basically ministry petroleum के द्वारा announce किया गया थे हैं आपर, कि किस तरीके से हम लोग crude oil जो है, ठीक है, वो आज केड में अगर बात करें, हमारी country में इतना crude oil के use कह रहा है, तो आने वाले time में crude oil बढ़कर, यह 450 से लेगे 500 million ton per annual हम लोग use करते में नज़राएंगे, फिलाल हम लोग use कर रहे है लगबक 500 million ton per annual, तो आने वाले time में 500 का यह 500 होने वाला है, यानि कि इसकी खपत और ज़्यादा बढ़ने वाली है, ठीक है, तो petroleum जो product है, वो आप लोग को देखने को मिलेंगे, previous fiscal year में और कम था आप जिस spirit से बढ़ रहा है, उसके चलते हैं चीज़े देखने को मिल रही है तो 235 million ton per year, यहाँ पर 2030 तक का, और फिर 442 million per ton, यहाँ पर 2040 तक का, तो इस तरीके से चीज़े आप लोग को बढ़ती नजर आएगी, तो refinery का जो system है, वो भी हम लोग को boost करना पड़ेगा, क्योंकि जो refinery आज किर में हम क्या करते हैं, देखें बार से, crude oil यह कच्छा तेल लेकर आते हैं, उस कच्छे तेल को अपने देश में हम लोग refine करते हैं, तो अगर इतना खपद बढ़ेगा, तो refinery के भी हम लोग को double करनी बढ़ेगे न संक्या, तभी तो हम लोग उसमें से basically जो भी हम लोग को माल पानी निकालना है, वो निकाल पाएंगे, तो यह भी अगर आज केरे में कोई particular police person है, वो frustration में है, क्योंकि छुटी नहीं मिल रही है, घर पर नहीं जा पाता है, अपने आपको rest नहीं दे पाता है, 24 घंटे duty, ठीक है, ओपर से salary जादा नहीं है, ओपर से जो officer से उनका pressure देखने को मिलता है, माहो लैसर रहता है, हर टाइम test जहां करेगा, तो more than 50 police personnel जो है, including paramilitary force अभी suicide committed की गई है, 36 गड़ के अंदर यहाँ पर past two years में, तो उसके चलते हैं यह बात की जा रही है, कि अगर इतनी tension यहाँ पर देखने को मिल रही है, खासकर आप लोगों को बता है, यह most affected area भी माने जाता है, तो उसके चलते हैं यहाँ पर तो union petroleum and natural gas, जो minister हैं उनके द्वारा, India gas exchange, ठीक है, तो यहाँ पर यह first nationwide online delivery based यह gas trading platform त्यार किया गया, ठीक है, तो यह किसके द्वारा त्यार किया गया तो online आप लोगों को चीज़े देखने को मिलेगी, अच्छी बात है, जापान उन इंडिया मिलकर काम करें, इनके द्वा पाकिस्तान बोल रहो, जापान के अंदर JAXA है, ठीक है, तो यहाँ पर ISRO और दोनों मिलकर काम करेंगे, यहाँ पर जो यह mission है launch के जाएगा जापान से, और इस mission में H3 rocket use के जाएगा, जो कि हाँ पर, यह मितुस BC, तो यह heavy industry है, जिसके द्वारे इसको बनाए गया है, आप यहाँ पर एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं, और जो रोवर था यहाँ पर जो नीचे निकल कर चलने वाला था, यह यहाँ पर बेसिकली जैसे यहाँ पर यह जो लेंडर तूटा, तो इसकी भी चूर-चूर होगे, महाँ पर इसके टूड़े-टूडे होगे, ठीक है, क्योंकि हम लोग soft landing नहीं करा पाए थे, तो अभी soft landing हम लोग करा पाएंगे with the help of Japan, जिसकी वेसे यह news में है, तो जापान के साथे मिलकर soft landing कराएंगे, तो यह एक अच्छी बात आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, आगे अगर बात करें, next news के बारे में तो Reserve Bank of India के द्वार 5 member, यह internal जो working group है, review करने के लिए, ownership guideline, corporation structure के अंदर, Indian private sector bank के अंदर में, तो RBI के द्वारा यहाँ पर PM मोहंते की committee बनाएगी, ठीक है, तो इस committee को बोला गया, submit करनी है, report 30 September तक, ठीक है, तो इसके द्वारा, फिर report submit की गया, तो चीजों को किस तरीके से लेका चलना है, उसके बारे में खाकर त्यार किया गया, ठीक है, तो यह basic information है, जो कि आप लोग idea रख सकते हैं, आगे बात करते हैं, यह काफी important news मुझे personal लगी, जहां से question आप लोग के लिए बन सकता है, आप लोग को बता है, हमारी country में लगबख 58 से 59 के करीब जो app है, Chinese app थे, उनको बंद कर दे गया था, TikTok में था, UC browser था, file sharing app, दुनिया भर की camera scanner बगएरा, सारे इनको बंद कर दिया गया, तो question यह बन सकता है, कि किस base पर इसको बंद किया गया, और किस app के थुरू बंद किया गया, तो जो ban किया गया information, जो हमारी country ministry of information and technology है, उसके द्वारा section 69, information technology app का यह implement किया गया, ज कोई भी information वो चाते हैं, कि block की जाए, public के अंदर नहीं आने चाहिए, तो उसके चलते हैं, इसको यहाँ पर use किया गया, title जो है, section 69, information, जो technology app जो है, यह power करता है, हाँ पर basically एक तरीके से block करने के लिए कोई ऐसी चीज़े, ताकि हमारी country के जैसी sovereignty और integrity को, यानिकि हमारी country की समपरबुता और एक तको अगर कोई एखंडित करने की कोईशिस करता है, security को threat करता है, तो उसके चलते हम लोग उसको रोग सकते हैं, तो कई सारी ऐसी उलटी सीदे घटना ही हाँ पर देखने को मल रही थी, जिसके चलते हैं हाँ यह step उठाया गया, तो इसके बारे में basic information ह हैं, तो confused आप लोग को नहीं होना है, आगे बात करते हैं हाँ पर, next बात की जारे, ministry of minority affairs है, उसके द्वारे हाँ पर, basically, यहाँ पर एक particular आप लोग यह बात की जारी हाला कि उत्तर परदेश के बारे में, तो आप लोगों से उत्तर परदेश से लिटर एक्जाम की चाहरी कर आप लोग को देखने को मिला, संस्कृति जो यहाँ पर संभाव मंदफ है, यह बेसिकली कंस्टर्ट किया गया 92 क्रोर की health से, तो ministry of minority के द्वारा, किसके तहत यहाँ पर, परदान मंत्री, जन, विकास, जो कारिय करम है, उसके तहल, ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग जा कारिय करम है, इसके बारे, बात करें, तो multi-sectoral development ये प्रोगरम है, यह कही सेक्टर में कांपकरने वाला development का प्रोगरम है, तो इसके चलते है, पहले प्रदान मंत्री, जन, विकास, कारिय करम बोले, जो इसको बोला जा रहा रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर इसको पहले, क्या विकास कार्य करम, तो इसकी वज़े से आपर ये news में है, यानिकि एक तरीके से particular risk में जो इस particular field में help करने के लिए तयार है, तो उसकी वज़े से आपर ये news में आ गया है, ठीक है, तो basic किसी information है, कोई confusion mind में नहीं होना चाहिए, आगे चलते हैं, Russia, India, China के द्वारा मिलकर काम के है, यह मैंने आप लोग से distance भी किया, हाला कि 75 वी anniversary celebrate कर रहे है, तो यहाँ पर इसके बारे में याद रखेगा, two time commonwealth, जो यहाँ पर game gold winner, जो की weight lifter के संजीता चानू, तो recently अभी क्या किया गया है, उनको, उनके ओपर basically आरोप लगाए गये थे, charge doping के, तो वो charge उनके हट ग WMO के बारे में बात करें, तो इसके बारे में आप लोग जानेगे कि new world record है, वो सामने निकल कर आ रहे है, longest जो आप reported distance और इसके साथ में longest reported duration, यानि कि सबसे लंबी distance तक और सबसे लंबी duration तक, तो यहाँ पर जो lightning देखने को मिली, उन्हें आकास में बिजली कड़ कड़ाना तो वो ब्राजील और अर्जेंटीना में देखने को मिली, तो अगर आप लोगों से कोई पूछे, lightning के सबसे ज़्यादे देता है और सबसे लंबे phenomenon का पर है, तो ब्राजील और अर्जेंटीना के अंदर, यह मैं नहीं बता रहा हूँ, यह कौन बता रहा है, World Meteorological Organization, यानि क यहाँ पर एक्सपर्ट देखने को मिलेंगे, आप लोगों जैसे की Planning and Architecture से लेटर, जो बेसिकली Molecular Biologist, तो यह जो एक Statutory वोड़ी है, Environment Ministry के द्वारा इसको चेर किया जाएगा, और यह बेसिकली ओट्रेटीन त्यार करेगी, किस तरीके से हम लोग को अपनी कंट्री के जो है, उनको अगर किसी एक जू से दूसरे जू में ट्रांसफर करना है, इंटरनेसले ट्रांसफर करना है, तो उसमें काम करेगा, तो जू, बेसिकली Central Jew Authorities का नाम दिया गया, अब पार चेर्मैन है, यह चेर्मैन तो एक मेंबर हैंगे, प्लस दस मेंबर इसी के साथ में ए टोफ्स करके मिसन लाए गया, टोफ्स का मतलब क्या रखा गया, टोमेटो, ओनियन पटेटो, यानिक एक तरीक से टमाटर, प्यास और आलू, तो यहाँ पर यह पेरेसेवल आइटम है, यानिक जल्दी खराब हो जाते हैं, तो इनको अगर कहीं एक जगी से दूरी जगा प जो कि एक जगे से दूरी जगे पर एक्सपोर्ट करनी है, तो 50% जो कोस्त हैं यहाँ पर वो मिनिश्टी वहान करेगी, ठीक है, तो यहाँ पर मिनिश्टी ओफूर्ट प्रोसिंग अनिश्टी वो इसका बेसिकली वहान करेगी, तो उसके चलते हैं यहाँ पर यह नियूज बिसिकली फोर्मेलाइजेशन ओफ माइक्रो फूर्ड प्रोसिंग जो इंडस्टी है तो आत्म निर्भरभात अभियान के दैत यहां पर फाइनेंसल और टेक्निकल और बिजनस सपोर्ट जो प्रोवाइड करा जा रही है इस पर्टिगलर एरिया में बोला यह जा रहा है कि स्कीम जो जन्रेट करेगी 35,000 क्रोड बेसिकली इन्वेस्टमेंट और इसके साथ में 9,000,000 स्किल और सेमी स्किल जो लोग आप लोग को देखने को मिलेंगे आठ लेक के करीब जो यूनिट है यह इन्फोर्मेशन ट्रेनिंग यह लग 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 एरे में आप लोग को बेसिकली देखने को मिलेंगी Center की Sponsored subscription में जैसे 50% परेसों Central concentration इस्टेट देगा ठीक है तो 60 और 40 के ratio में काम यहाँ पर चलने वाले है बागी Headland Region के लिए 90-10 के ratio में यहाँ पर रहने वाला है तो scheme deduct की जारी है one district one product ऐसा भी है पर एक district के अंदर एक product use करना है किस तरीके से उसको national level से फिर international level पर जाना है तो इसके चलते हैं आपर जो scheme में फोकस करेगी product minor forest और aspirational district पर भी वो जो की कम जोर पिछड़ा वर आगे उसको साथ में लेकर चलेगी कोसिस की जाएगी ठेक है आगे चलते है जो education ministry है यानि के ministry of HRD human resource and development world first online BST program इनके द्वारा launch किया गया programming and data science के अंदर में आज की डेट में data जो है वो एक नया oil हो चुक है तो उसको analysis करने का काम कहता है तो programming जो है वो prepare की जाती है basically तो Indian institute of technology जो मदरास है वो हैं आपर basically which is rank number one Indian ranking में तो national institute of ranking framework के दाएथ यहाँ पर adapt किया गया इनके दाएथ यहाँ पर जो की एक तरीके से अच्छा तरीका है आपर अगर इसमें काम किया जाता है तो all India radio के बारे बात करें तो हैं आपर इसके बारे में question आप लोगों से बन सकता है SAC News यह पूछ लिया आती है बात की जारी है इनके दोरह स्टार्ट की गई नई magazine है आपर संस्किर्ट में जिसका नाम दिया गया संस्किर्ट सब्ता ही कि 20 minute duration का यह आप लोगो देखने को मिलेगा साथ बज़ के 10 minute पर आएगा सेटर्डे को रिपिटेड ए टैली कास्ट आप लोग इसका संडे को देखने को मिलेगा 1001 megahertz frequency के उपर प्राइमिस्टर नेल मोदी जो है उनके दोरह congratulate किया गया new magazine जो इसका नाम रखा गया आपर वर्तावली जिसके तैट last five year में जो भी DD News के दोरह contribution है उसको यहाँ पर दिखाया जाएगा तो यह कुछ बाते हैं जो कि आप लोगों से हलकी फुल की idea रखेगा पूछ लियाती है ठीक है आगे बात कते है ministry of environment के दोरह आपर one most of celebrate किया गया एक जुलाई को one most of जो है आपर यह एक तरीके से one week का आप लोगो देखने को मलते है स्टार्ट किया गया है 1950 में किया है मुंसी के दौरा और union minister भी रहे हैं आपर agriculture उसके अंदर वसके साथ में कंजर्व कियाता है planting की जाती है आप लोगों से करा पाएगा अगर मन है आप लोगा तो ही आप लोग करेंगे एक इच्छा सकते निकल करानी चीज़ के लिए ठीक है तो उसकी वेज़ से आपर यह news में है यह एक interesting news आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं मिलकर यहाँ पर काम कर रहें ठीक है तो इसके चलते है R.A.S.A.L. जो यहाँ पर खमई है UAE के अंदर में तो वो holding company है जो कि यहाँ पर काम कर रही है निके हमारी country और जो है UAE मिलकर काम कर रही है बंगलादेश में चीज़ों को establish करने के लिए तो यह positive point आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं आगे चलते हैं यह काफी interesting है आपर यह बात करें इसके बारे में International Day of Coopertive 2020 तो यह हाँ पर 4 जुलाई को आप लोग को देखने को मिला इसके बारे में क्यों discuss कर रहा हूँ क्योंकि Coopertive Ministry हमारी country में create के गी है तो International Coopertive Alliance के बारे में बात की जाती है इसके साथ में Contribution के हैं Society में वोगो देखा जाता है Theme क्या है Coopertives for Climate Action तो यह इसकी Theme है Sustainable Development Goal के अंदर जाएंगे तो 13 जो गोल है वो Climate के बारे में बात करता है तो इसके चलते हैं यह News में आगे है तो Basic Question बन जाए तो Confuse नहीं होना है आगे बढ़ते हैं हाँ पर जो Ministry of Road Transport and Highway के द्वारा चंबल Express Project जो हो सामने लाए गया तो यह Madhya Pradesh, उत्तर Pradesh, राइस्थान में आप लोगो को देखने को मिलेगा 8200 क्रोड रुपे के यह जो बना जा रहा है तो आप लोगों से पूछे कोई Mobile Master जी जो Basically Startup किसके द्वारा यहाँ पर यह Basically इसके बारे में डेवलफ के रहे है तो IIT Kanpur, तो यहाँ पर जो Education System है Particularly Classroom Teaching के बारे में अगर बात करते हैं, तो Students के लिए हाँ पर Rural Area में काफी Important हो जाता है क्योंकि आप लोगों बता है कि हाँ पर Internet की Facility नहीं है, तो IIT Kanpur के द्वारे हाँ पर ताकि Classroom को घर तक पहुचाया जा सके, यह तरीका Start किया गया है Mobile Master जी, यह करके App यहाँ पर लाए गया है, जिसके चलते हैं चीजों को Disability Area मेरा पार है, तो यहाँ पर जब इस Wildlife Century को Fund दिया गया, किसके द्वारा UN Development Program United Nations Facility के द्वारा, तो China ने बोले, इसको पैसा मत दो है हमारा एरिया है और भुटान के कभजे में है, तो एक तरीके से Controversy Create करने की कोशिस उसके इर्दगिर्द किये गई, तो ऐसी हरकते गंदी चाहिना करता हुआ, नॉर्मली नजर आ ही जाता है Union Ministry of Annual Hedge Bandry के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं, तो FICERY और जो basically aqua culture है, उसके बारे में बात कि जा रहे हैं, तो से संपधा करके program, परधान मंतरी मतर से संपधा योज़ना आप लोग जाते हैं, sustainable और एक तरीके से responsible development होना चाहिए FICERY सेक्टर में, तो इसके चलते 20,050 क्रोड रुपे यहां पर खर्च किये जाएंगे, ठेक है, तो यह यह एक important news छोड़ी से हो जाते है, जो कि आप लोग confusion में नहीं रखेगी, विल्कुल mind में clarity होनी चाहिए, आगे चलते हैं, artificial intelligence के बारे में बात कि जा रहे है, तो जाता है, emerging technology, जो की annually UK के अंदर देखने को मिलता है, तो अगर कोई उसके अंदर कोई progress कर रहा है, कोई आगी चीज़ों को लेकर चल रहा है, तो basically यह रहता है, कि उस particular चीज़ को और ज़्यदा है, appreciate के जा सके, उसको और ज़्यदा के सामने, लोगों के सामने निकाल कर ला जा सके, तो उसकी विज़े से आपर यह कई बार news में बन जाता है, तो basic information रहेगी, तो कोई confusion environment में नहीं रहेगा, तो अच्छी से आप लोग answer दे पाएं, ठीक है, यह होगा, इसके बारे बाते, बाकी यह काफी important है, आपर why we need fit India movement, तो fit India movement की बात की तो इंडिया जो है, पास्के रेट में ऐसे देखने को मिलेंगे, जिनका यह रहता है, कि खाते पीते घर के भाई साब जादे मैन अपनी करेंगे, ठीक है, तो खाते पीते घर के फिर उनकी बोड़ी में fat बढ़ने लगता है, कई सारी और बीमारी लग जाती है, जरा सी उम्र के अंदर ही दुन हाइपर टैंसन, काडियोवर्सकुलर डिजिजिद, यानि के दिल की बीमारी भी हट अटेक आने के भी चांसे बढ़ जाते हैं, इसकी वज़े से, तो इसको रोकने के लिए, कंट्रोल करने के लिए हमारी कंट्री में सामने कोना है, तो मिनिष्ट्री ओफ इमेर रिसोर्स यह स्पोर्ट मिनिष्ट्री के साथ में मिलकर काम करी, और फिट है तो हिट है, तो इंडिया के अंदर यहाँ पर यह कंपेइन स्टार्ट किया गया, यह कंपेइन जो था एक तरीका इंट्रेक्टिव सेसन आप लोग बोल सकते हैं, जिसके चलते हैं, वो सामने निकल कराए और खासकर वो इंट्रेक्शन कर रहे है स्कूल के बच्चों के साथ में, तो चाइल्ड होड क्या रहा है, उनकी फेलियर, क्या स्ट्रगल, क्या सक्सिजरी, उसके बारे में अगर बात करेंगे, तो बच्चों को स्टोरी की फोर्म में अगर चीज़े सुनाए जाएं, तो लंपे समय तक उनको याद रख लेते हैं, तो यही तरीका यहां पर खो जा गया, कि बच्चों तक जो है वो चीज़े पहुचाए जाएं, और बच्चे उनको याद रख पाएं, तो कहीं न कहीं इससे फाइदा होगा, ठीक है, यह इंपोर्टेंट चीज़े देखिए, त ए बेटर न्यू वर्ल्ड, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ और गयाशन के दौरें हाँ पर, बेसिकली मिजल और रुबेला से हाँ पर एडिडिकेट्शन की बात कीगी, स्रिलंका और मौदीव के हैं, यह जो तो बीमारी है, यह एडिडिकेट कर दीगी है, यह खतम कर दीगी है, तो इसके विज़े से यहाँ पर यह न्यूज में था, तो बेसिक इंपोर्ड इंफर्मिशन हो गई, ह1 वी वीज़े जो है, वो स्किल डिलिवर फोर्स के लिए दिया जाते है, हाँ पर, बेसिकली इंडियन जो नेसनल उन के लिए, ह2 वी वी वीज़े जो रहते है, हाँ य इंडिया से जह है, यूस से में ट्रांसफर कर दिया, गोगल के अफस में, तो इंट्रा कंपणी ट्रांसफर के लिए L1 वीज़े लगेगा, J1 वीज़े जो है, हाँ पर इस्टूदेंट के वर्क करने हैं, उनके लिए हाँ पर लगेगा, तो उनके लिए हाँ लिए हाँ बार question आप लोगों से पूछ ले आते हैं और कई बार इन question को आप लोगों से match करने के लिए भी बाते की जाती है तो कोई confusion माइंड में नहीं रहेगा तो अच्छे से आप लोग इन question का भी answer दे पाएंगे अगर ये चीज़े जैसे news में है ना ये news में है तो आप लोगों को इनके बारे में पता रहना चाहिए और कई बार आप लोगों देखा होगा आसपास के कई सारे जो लोग है वो वीडियोसों में घूमने चले गए तो आप लोगों को एक basic information तो कम से कम पता होना चाहिए ना कि मजाखनोड आई कि यार इसको ये भी नहीं पता है तो एक तरीके से चोड़ी चोड़ी सी बात है जो है माइन में किलिया रहने चाहिए आप लोगों को ऐसा बोल सकते हैं अगर आप लोगों से कोई direct पुछ लेगी भाई साब ये गापी क्या है या फिर गी पे क्या है या पर यह तो इसको बलते है global partnership और artificial intelligence यानि कि artificial intelligence के फिल्ड में काम करने के लिए global level पर लोगों की partnership बन गी है ताकि इस एरिया को आगे लेकर चला जा सके इसमें इंडिया की द अगर बात करें जो गापी ये international and multi-stake initiative है आपा कि artificial intelligence में जो development होता है कल को चलकर human right के बारें बात करें inclusive, diverse, innovation, economic growth तो सारी चीजों में आप लोग artificial intelligence का use कर रहे हैं पर लेकिन क्या artificial intelligence जो है वो सही तरीके से use की जा रही है सही इंसानों के लिए क्या सही चीज़ा हम लोग तया चल रही है जो गापी है आपर ये एक तरही है सपोर्ट करेगी जो सपोर्ट करती है सेकेट्रियेट जो है Organization for Economic Cooperation and Development in Paris के अंदर में और two center expertise आप लोगो देखने को मिलेगी Montreal, Canada और Paris, France के अंदर में तो ये basic information हो गई जो मैंने आप लोगो बता ही तो confusion आना आप लोगो basically हाँ पर नहीं तो कई बार ऐसी चीज़े भी पूछ ले आती है पूछे गापी कहां पर है तो गापी गापी रहे वह वाली चीज़े है आगे चलते हैं हाँ पर ये particular report के बारे बात किजा रही है global multi-dimensional poverty index के बारे में आप लोगों से बात किजा रही है तो multi-dimensional poverty index के बारे में अगर बात करें तो oxford poverty और human development जो initiative है ठीक है तो इसके द्वारे हाँ पर और united nation development program में इसके द्वारा बाते बताई जाती है multi-dimensional poverty मतलब एक तरी से education में कितना पूर है health के मामल में कितना पूर है और living standard कैसा है तो ये criteria basically हाँ पर देखने को मिलता है तो children यानिके जो बच्चे है वो higher rate of mild nutrition देखने को मिल रहे हैं आज किट में half of the multi-dimensional poor people है आपर होई वो देखने को मिलेगा लगो 644 million है children देखने को मिलेंगे 18 साल से जो नीचे की है 84% multi-dimensional 40 जो आप लोगो देखने को मिलेगी यह सब सारन अफ्रीकन वाला हो गया 558 million के करीब ठीक है और इससे के अंदर 553 यानिके वो area है जो की गरीब area है जिनको खान exam में पूछ जाते हैं तो अगर mind में आप लोग confusion नहीं होगा इसके बारे में आप लोग जानते रहेंगे तो question का answer आप लोग दे सकते हैं तो तीन category में multi-dimensional हैंगे अलग-अलग dimension में 40 देखने को मिल रही है तो अगर आप लोग उसे कोई पूछ भी लें कि global multi-dimensional 40 index जो है वो क इसके द्वारा तयार कियाता है तो Oxford quality और human development initiative और united national development program के द्वारा इसको basically start किया गया और इसको basically support किया जाता है तो यहाँ पर गरीबी के बारे में अगर पूछे तो आप लोग याद रहने हैं सबसे ज़्यादा गरीबी normally अगर आप लोग देखेंगे तो यह अफरीका continent के अगर आप लोग को देखने को मिलेगी ऐसे भी एरिया है जहां पर जो basically घास खा कर काम चला रहे हैं तो ऐसे भी चीज़े आप लोग को देखने को मिलेगी जो clear होते हैं मुल्क तानिमिट्टी उस तरीके से उससे रोठिया बना कर खा रहे हैं तो उनका एक अंदाज आप लगा सकते हैं कि जिन्दगी किस तरीके से चल रही होगी तो यह है इसके बारे में basic information ठीक है तो यह था total आज का discussion मैं आसा करता हूँ आप लोगों ने श्यांदार तरीके से इसको enjoy किया होगा अगर आप लोगों ने reality में इसको enjoy किया है तो बताईएगा ज़रूर आप आप लोगो टेलिगाम पर मिल जाएगा श्टडी लवर वीर के नाम से टेलिगाम है और उसका link वीडियो के नीचे आप लोगो मिल जाएगा तो यहां से जाकर आप लोग इसको download कर सकते हैं मेरे साथ में social media handle यहाँ पर जिसे की twitter हो गया instagram facebook यहाँ पर भी आप लोग connect रह सकत हैं तो यह थी आज की basic information I hope कि आप लोगो ने इसको enjoy किया होगा तो next lecture मिलता हो तब तक अबना ध्याना किये बढ़ो को नमस्ते चोड़ों को प्यार चोड़ी सी life enjoy करार तब तक के लिए जैहिन